हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? पढ़ाई आप सबकी अच्छी चल रही होगी। बच्चों, हम पढ़ रहे थे DSSSB और CHANDIGARH TGT का जो हमारा एग्जाम होना उसके लिए टेंथ क्लास में जो तीन चैप्टर है वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। फोर्थ चैप्टर जो है CARBON AND ITS COMPOUND, वो आज हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अब देखो, अगर हम सिलेबस की बात करते हैं तो एक बारी जो सिक्स से लेके एट तक है वो एक बार दोबारा होगा, क्योंकि मैं सीटेट के लिए तैयार कराऊँगी बच्चों, तो उसमें जो इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन होंगे, क्योंकि सीटेट भी सिक्स से एट क्लास का तक का बहुत डेप्थ में अच्छे से पूछ लेता है। ठीक है, तो वहां भी आपकी ये तैयार हो जाएगी, तो जल्दी आपको देखने को मिल जाएंगी। मैं आ, कुछ इस तरीके से आपको मिलेंगी, पहले केमिस्ट्री मिल जाएगी सिक्स से एट क्लास तक की, फिर आपको बायो मिल जाएगी और फिर आपको फिजिक्स मिल जाएगी। ठीक है, और वैसे हम नाइन्थ क्लास के फिजिक्स और बायो ये भी हम करेंगे, मतलब धीरे धीरे हो जाएगा। ठीक है, अब देखो CARBON AND ITS COMPOUND में अगर हम बात करते हैं, CARBON AND ITS COMPOUND मतलब कि एक पूरा जो चैप्टर एक बना है, कार्बन एक जो एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर कितना है, एटॉमिक नंबर उसका है सिक्स। और अगर आप इसकी कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन है टू और फोर। ठीक है, फिर बात आती है वैलेंसी की। वैलेंसी आप, आप देख रहे हैं तो या तो ये चार इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, डोनेट भी कर सकता है, और चार इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, गेन भी कर सकता है, मतलब प्लस भी आ सकता है, माइनस भी आ सकता है। फिर जो कि हम पूरे उसमें बात करेंगे कि सिर्फ एक ऐसा एलिमेंट यही है जहां पे आपको क्या देखने को मिला कि भाई हम ये देखने को हमें मिल रहा है कि भाई सिर्फ एक एलिमेंट के इतने सारे कंपाउंड्स हैं कि एक अलग केमिस्ट्री यहाँ पे बनी, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बोलते हैं। ठीक है, हम अलग से पढ़ते भी हैं, ये तो आपको नॉर्मल पता है। और तब कार्बन और हाइड्रोजन तब आपस में बॉन्डिंग करते हैं तो उसको हम क्या बोल देते हैं, हाइड्रोकार्बन्स हम बोल देते हैं। जो स्टार्टिंग पार्ट आप देखोगे बच्चे, उसमें तो बिल्कुल बहुत ज्यादा मतलब जो इंट्रोडक्शन है, बहुत जनरल जो इंट्रोडक्शन है वो हमें देखने को मिलेगी। पर जो मेन चीजें हैं जो हमसे पूछी जाती हैं हमें, तो मतलब मेन तो हमारा वही पॉइंट है कि हम वो याद रखें। एक तो यहाँ पे मेन जो बात है वो आपको ध्यान रखनी है कि जो एटमॉस्फेयर में है 0.03% जो है वो कार्बन प्रेजेंट है, किसके फॉर्म में, CO2 की फॉर्म में प्रेजेंट है। और अगर आप अर्थ क्रस्ट की बात करते हैं तो वो 0.02% कार्बन प्रेजेंट है। किस फॉर्म में प्रेजेंट है, मिनरल कैसे कैसे, कार्बोनेट या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट बोल सकते हो, कोल या पेट्रोलियम की फॉर्म में बोल सकते हो। ठीक है, इतनी सारी चीजें हैं। मोस्टली आप बोलते हो कि भाई कार्बन से ये चीजें क्या है बनी हुई है, तो कार्बन अपने लिए क्या है, असेंशियल चीज है काफी ज्यादा। ठीक है, क्योंकि इसका यूज आप देखते हो डेली, उसमें आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है, अब आपको उसकी केमिकल और वो सारी प्रॉपर्टीज, केमिकल है, फिजिकल है, उसकी बॉन्डिंग का नेचर है, सब हमें पढ़ना है। सबसे पहली बात तो अगर हम कार्बन की बॉन्डिंग की बात करते हैं तो अगर हम कार्बन की बॉन्डिंग की बात करें तो कार्बन कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। पिछले वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि आयनिक बॉन्ड कैसे बनता है, वो सारा सब कुछ हम पहले ही देख चुके थे, पर अब की बार हमें क्या बात करनी है, हमें बात करनी है कोवेलेंट बॉन्डिंग की, कि कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है। देखो एक नॉर्मल बात है, तब कंप्लीट, अ, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन था, तब तो आयनिक बॉन्ड था, कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन वो आयनिक बॉन्ड था। तब आप शेयर करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, तब एलिमेंट क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स है उनको शेयर करता है इलेक्ट्रॉन्स को, तो उसको आप बोलते हो कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, अब वही कौन करता है ये काम, कार्बन करता है। ठीक है, अब वो देखना कि कार्बन में क्या चीज हुई। कार्बन आप ये जानते हैं कि भाई उसकी कॉन्फ़िगरेशन 2 4 थी, अब इसको 4 इलेक्ट्रॉन्स क्या है उसको चाहिए होते हैं। अब चाहिए या तो उसके पास पॉसिबिलिटी है कि वो कंप्लीटली क्या कर दे, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन कर दे। देखो अब प्रॉब्लम क्या आ जाती है कि चार पॉजिटिव अपने ऊपर चार्ज लेना, चार्ज जितना ज्यादा जिस एलिमेंट के ऊपर होता है उसके ऊपर वो प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है, मतलब कि स्टेबल करने में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है। सेम चार नेगेटिव के ऊपर है कि भाई चार नेगेटिव इलेक्ट्रॉन अगर उसके ऊपर आए हैं तो वो चार्ज संभालना मुश्किल हो जाएगा, स्टेबिलिटी में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है। तो क्या किया जाता है, इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर लिया जाता है उसी हिसाब से। अब वो कुछ बात आप बहुत ध्यान से समझिएगा कि कैसे क्या चीज हुई, कि एक नॉर्मल बात है कि आप क्या करें कि कार्बन है, कार्बन के पास हमने ऐसे बना लिया कि भाई चार इलेक्ट्रॉन हैं। ठीक है, आपने देखा भी होगा, पहले आपने पढ़ा होगा लेविस डॉट स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं। क्या है Lewis dot structure? Lewis dot structure ने क्या बताया था कि अगर आपको कोई भी ऐसे स्ट्रक्चर बनानी है तो जो लास्ट में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सराउंडिंग में बना लीजिए। ठीक है, तो हमने चार इलेक्ट्रॉन बना दिए, क्योंकि हम बात कर रहे हैं बच्चे शेयरिंग की। शेयर कैसे होगा इलेक्ट्रॉन, उसी की बात की जा रही है कि कार्बन के पास भाई चार इलेक्ट्रॉन हैं और अगर उसको अब अपने आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करने हैं, मतलब उसको अगर अपना ऑक्टेट पूरा करना है, तो अब मान लीजिए आप हाइड्रोजन ले आए यहाँ पे, एक हाइड्रोजन यहाँ रख दिया, क्योंकि चार हाइड्रोजन मुझे चाहिए होंगे, क्योंकि एक हाइड्रोजन तो सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन दे सकता है। एक हाइड्रोजन हमने यहाँ रख दिया, एक हाइड्रोजन यहाँ रख दिया, एक हाइड्रोजन यहाँ रख दिया। तो अब ये देखो हाइड्रोजन के तो दो इलेक्ट्रॉन हो गए, हो गए ना, सारे हाइड्रोजन ने भी क्या बनाया है यहाँ पे, कोवलेंट बॉन्ड बनाया, उसने भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की है। और अब अगर आप कार्बन की बात कर रहे हैं तो कार्बन के देखो इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो गए आठ के आठ। तो ये होती है शेयरिंग, ये कोवलेंट बॉन्ड है, यहाँ पे कोई ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं हुआ है, यहाँ पे सिर्फ शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हुई है और ऐसे ही क्या बनता है, कोवलेंट बॉन्ड बनता है। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। और कार्बन की एक जो प्रॉपर्टी होती है कि कार्बन के पास एक एबिलिटी है बच्चों कि वो खुद के साथ क्या कर सकता है, कंबाइन हो सकता है, खुद के साथ बॉन्ड बना सकता है, मतलब कार्बन कार्बन के साथ बॉन्डिंग कर सकता है।
सिंगल बॉन्ड भी बना सकता है, डबल भी बना सकता है, ट्रिपल भी बना सकता है। तो ये जो सेल्फ लिंकिंग जो प्रॉपर्टी होती है, क्या बोल रहे हैं, जो सेल्फ कंबाइनिंग प्रॉपर्टी या लिंकिंग प्रॉपर्टी आप कहें तो इसको आप क्या नाम देते हैं, सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी को, इसको आप कैटिनेशन बोलते हो। क्या बोलते हो, कैटिनेशन। तो सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी तभी कार्बन के इतने सारे कंपाउंड्स हैं कि वो बहुत लंबी चेन, मतलब आपने सी सिक्सटी भी आपने सुना है, जो आप बकमिनिस्टर फुलरिन का नाम जो आप जानते हैं, तो सी सिक्सटी भी है, सी सेवेंटी भी है, सी एट्टी भी है। तो आप देखिए कि कार्बन आपस में कितना ज्यादा क्या हो सकता है, कंबाइन हो सकता है। तो जो सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी जो होती है उसको आप क्या नाम देते हैं, आप उसको नाम देते हैं कैटिनेशन। अब सिर्फ ऐसा नहीं है कि अगर आप कंपाउंड्स की बात करें तो वो सिंपल ऐसे नॉर्मल एक लीनियर उसमें है, आपको ब्रांचिंग भी देखने को मिलेगी। आपको क्या है, ब्रांचिंग भी देखने को मिलेगी, लीनियर भी देखने को मिलेगा और रिंग में भी देखने को मिलेंगे। तो इनकी अलग-अलग क्या है, इनकी प्रेजेंस जो है अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग तरीके से वो कंबाइन हो सकता है। चेन भी बना रहा है, ब्रांच भी बना रहा है, रिंग भी बना रहा है, तो अलग-अलग तरीके से जो कार्बन है वो आपस में क्या किया उसने, कंबाइन किया। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, पहले आपको कैटिनेशन के बारे में पता होना चाहिए और वो खुद में आपस में क्या है, कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा है, यही हमने बात की है। सिंगल बॉन्ड भी बना रहा है, डबल बॉन्ड भी बना रहा है और ट्रिपल बॉन्ड भी बना रहा है। ठीक है, तो sharing of electron covalent bond होता है, कैटिनेशन सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी को आप कहते हैं। अब उसी में आपको पता होना चाहिए कि भाई जो कार्बन है, अब यहाँ पे ये जो बॉन्डिंग के तरीके हैं ये आपको पता होने चाहिए। कुछ कंपाउंड जैसे एनसीईआरटी ने बता रखे हैं, भाई अगर आपके पास हाइड्रोजन है, दूसरा हाइड्रोजन आएगा तो एक हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन ये है, एक हाइड्रोजन का इसका इलेक्ट्रॉन ये है। अगर इस हाइड्रोजन को अपने दो इलेक्ट्रॉन पूरे करने हैं तो कुछ ऐसे दिखाई देगा, इसका देखोगे तो कुछ ऐसे दिखाई देने वाला है। ठीक है, तो ऐसे कोवलेंट बॉन्ड बनता है, शेयरिंग यहाँ पे होती है इलेक्ट्रॉन्स की। और तब भी ऐसे स्ट्रक्चर बनाओगे तो जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको लास्ट में बनाइए तो आपकी स्ट्रक्चर बन जाएगी। अब जैसे अगर हमें ऑक्सीजन की बनानी है, ऑक्सीजन आप यहाँ रखिए, दूसरा ऑक्सीजन आप यहाँ रखिए, एक ऑक्सीजन के लास्ट में आप जानते हैं कि उसका जो एटॉमिक नंबर होता है वो एट होता है, तो टू और सिक्स आप बनाएँगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया, लास्ट में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं तो हमने किया दो इलेक्ट्रॉन यहाँ रख दिए, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, और ये कितने हो गए अपने, चार तो इसके हो गए, और दो इलेक्ट्रॉन हमने यहाँ रख दिए। क्योंकि एक बात आप समझें कि एक ऑक्सीजन को अपना ऑक्टेट पूरे करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट और है, दो अगर इसको आठ पूरे करने हैं तो दो इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए इसको।
तो हमने क्या किया कि हम दूसरे ऑक्सीजन से दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करा देंगे। इसी वजह से मैंने यहाँ सेंटर में कितने इलेक्ट्रॉन रखे हैं, दो इलेक्ट्रॉन रख दिए। सेम दूसरे ऑक्सीजन के साथ करेंगे और ये जो और इलेक्ट्रॉन जो बच गए उनको साइड में रख दीजिए। अब देखो, इस ऑक्सीजन ने अपने आठ इलेक्ट्रॉन पूरे किए और दूसरे ऑक्सीजन की बात आएगी तो कुछ ऐसे कंप्लीट हो जाएँगे। अब यहाँ पे देखो, एक सिंगल बॉन्ड बना ये वाला और दूसरा बॉन्ड बना ये, तो ये क्या बन गए हैं, ये बन गया है डबल बॉन्ड, ठीक है। तो अपना शेयरिंग से क्या बनता है, सिंगल बॉन्ड भी बनता है, सिंगल बॉन्ड भी फॉर्म होता है और डबल जो बॉन्ड है वो भी यहाँ पे फॉर्म होता है। सिंगल और डबल दोनों बॉन्ड यहाँ पे फॉर्म हुए। अगर हम ट्रिपल बॉन्ड की बात करते हैं तो नाइट्रोजन की बात करते हैं। नाइट्रोजन अगर एटॉमिक नंबर है सेवन है, टू और फाइव है, इसको तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए। अगर इसी जैसा आप एलिमेंट मतलब कि सोडियम अगर आप लेके, सोडियम कह रहे हैं, नाइट्रोजन अगर आप लेके आ रहे हैं तो आपने क्या किया, तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ रख दिए, क्योंकि इसको तीस जो दूसरा एलिमेंट अपना है सेम मतलब जो नाइट्रोजन है उससे भी तीन इलेक्ट्रॉन ही चाहिए, तो इसी वजह से सामने मैंने तीन इलेक्ट्रॉन इसके भी रख दिए। टोटल कितने, पांच, तीन यहाँ रख दिए, तो ये चार और पांच, और यहाँ पे भी चार और ये पांच। तो अब हमने क्या किया, ये इसको कंप्लीट कर दिया और ये वाला इसको हमने कंप्लीट कर दिया। तो देखो इसके भी आठ हो गए इस वाले नाइट्रोजन के, और इसके भी आठ हो गए। बॉन्ड कितने बने, एक ये सिंगल बॉन्ड, ये हुआ डबल बॉन्ड और ये हो गया ट्रिपल बॉन्ड। बात समझ में आ गई? तो सिंगल बॉन्ड भी बनता है, डबल बॉन्ड भी बनता है और ट्रिपल बॉन्ड भी बनता है। अब आप याद रखेंगे कि जो बॉन्ड में पार्टिसिपेट करते हैं जो इलेक्ट्रॉन्स, वो बॉन्ड पेयर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, बॉन्ड पेयर। और जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, जो ये एक्स्ट्रा बच गए हैं, इनको आप बोलते हैं लोन पेयर। क्या बोलते हैं बच्चे, लोन पेयर बोलते हैं। ये भी यहाँ पे एक लोन पेयर इस सोडियम के पास है, एक लोन पेयर इस सोडियम के, सोडियम कह रहे हैं सॉरी, इस नाइट्रोजन के पास है, और दूसरा लोन पेयर इस वाले नाइट्रोजन के पास है, ठीक है। अगर यहाँ ऑक्सीजन में पूछा जाए, ठीक है, ये इस ऑक्सीजन में पूछा जाए तो दो, अगर मैं पूछूं भाई O2 में कितने नंबर ऑफ लोन पेयर हैं, सिर्फ मैंने एक ऑक्सीजन की बात नहीं की, मैंने O2 में कंप्लीट में O2 में कितने नंबर ऑफ लोन पेयर हैं, तो एक पेयर ये रहा, दूसरा ये रहा, तीसरा ये रहा और चौथा ये रहा, चार लोन पेयर यहाँ पे प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसे पूछ लिया जाता है, मान लीजिए अमोनिया आपके पास दिया गया है, उसमें आपको नंबर ऑफ लोन पेयर बताने हैं और आपको स्ट्रक्चर बनानी है। देखो नाइट्रोजन के पास आउटर में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, पांच होते हैं। तो हमने क्या किया भाई, इसको हाइड्रोजन को भी तो डोनेट करने हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया कि ये हमने ऐसे इलेक्ट्रॉन बना दिए, एक हाइड्रोजन का हो गया, ये नाइट्रोजन का भी हो गया, और ये सेम हमने हाइड्रोजन और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन, क्योंकि अपने नाइट्रोजन के पास पांच होते हैं, तो ये दो, तीन, चार और पांच, ये हम हाइड्रोजन का बॉन्ड पूरा कर देंगे, ठीक है, कि भाई उसने अपने क्या है इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लिया, ये हो गए, सेम यहाँ पे भी हो गया और ये यहाँ पे भी हो गया।
हाइड्रोजन के हो गए। अगर आप नाइट्रोजन की बात करते हैं तो देखिए ये नाइट्रोजन के ये हो गए आठ इलेक्ट्रॉन। तो मतलब कि देखो बॉन्ड क्या बना, एक यहाँ पे और एक बॉन्ड में, सिंगल एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट होती है और ऊपर जो बचा है इलेक्ट्रॉन वो एज ए लोन पेयर है। तो अमोनिया में कितने लोन पेयर हैं, एक लोन पेयर है, ठीक है। फिर बात आती है कि अगर आप ये बात करें कि जो गैसेस हैं, जैसे आपको पता होगा सी एच फोर जो है उसको आप क्या नाम देते हैं, मीथेन नाम देते हैं। क्या बोलते हैं आप उसको, मीथेन। और ये क्या थी, अमोनिया। तो हम मीथेन की बात कर रहे हैं। अब देखो स्ट्रक्चर अगर हम बनाएं तो आपको पता है कि भाई कार्बन के पास चार अपने पास क्या होते हैं, आउटर में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। एक बार इसको यहाँ से साफ कर देते हैं। तो आउटर में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार होते हैं। अगर हम हाइड्रोजन की भी बात करें तो वो भी कितने होंगे, चार ही हैं, यहाँ पे चार ही हैं, तो हमने ये चार आउटर में रख दिए, ठीक है। ये स्ट्रक्चर हमने बना दी। और कार्बन के भी कितने हो जाएंगे, यहाँ पे आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे कंप्लीट, ठीक है। तो इसने भी अपना क्या कंप्लीट कर लिया, ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पे स्ट्रक्चर कैसी पूछी जाती है कि भाई आपके पास है सी टू एच टू आपके पास है, इसकी स्ट्रक्चर अगर हम बनाएं तो कैसी बनेगी। तो कार्बन आपके पास है, एक कार्बन और आपने रख लिया। एक बात फिक्स है कि कार्बन जो है वो चार बॉन्ड बनाएगा, उसकी वैलेंसी जो है वो चार ही है, चार ही ये बॉन्ड बनाता है। ये हंड्रेड परसेंट मतलब ये फिक्स रहेगी, चार से ऊपर आपको बॉन्ड नहीं बनाने हैं कार्बन के। अब देखो हमने क्या किया, एक कार्बन की बात करते हैं, एक कार्बन चार ही बॉन्ड बनाएगा, तो हम ये करते हैं कि भाई सिंगल बॉन्ड बनाया, डबल बॉन्ड बनाया या ट्रिपल बॉन्ड बनाया, और एक हाइड्रोजन हमने इस कार्बन को दे दिया, एक हाइड्रोजन हमने इस वाले कार्बन को दे दिया। तो इस कार्बन के भी चार बॉन्ड पूरे हो गए, इस कार्बन के भी चार बॉन्ड पूरे हो गए और इनका ऑक्टेट भी पूरा हो गया, ठीक है। आप इस बात को हमेशा यूज करेंगे, किस बात को ध्यान से सुनिएगा। अगर आप हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं तो देखो बच्चों, इसको एक ही इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है तो ये एक ही बॉन्ड बनाता है, इसको एक ही इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है, बॉन्ड भी ये एक ही बनाएगा। ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है तो ये दो ही बॉन्ड बनाने वाला है। कार्बन को चार इलेक्-, चार इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है, चार ही बॉन्ड बनाता है। नाइट्रोजन को अगर आप देखेंगे तो तीन इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है, तीन ही बॉन्ड बनाता है। फिर ये कोऑर्डिनेशन बॉन्ड में चला जाता है कि वहां पे, अ, आपको नाइट्रोजन के चार, अ, बॉन्ड भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। पर अभी जो आपको याद रखना है यहाँ पे, क्योंकि आप एन एच फोर पॉजिटिव में अगर आप देखते हैं तो वहां पे, अ, जो नाइट्रोजन है उसके चार बॉन्ड पूरे हो गए हैं।
ठीक है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, बस यहाँ पे लोन पेयर यूज हो गया है, ठीक है, यहाँ पे लोन पेयर यूज हो गया कि क्योंकि H एक आया था पॉजिटिव जिसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो अपना नाइट्रोजन ने क्या किया, उसको लोन पेयर दे दिया, क्योंकि एक बॉन्ड के लिए, एक बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स का होना जरूरी है। पर ये बात फिक्स है कि भाई जिसके, जिसको जितने इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है वो बॉन्ड उतने ही बना रहा है। सल्फर की बात करोगे, आगे जाके देखोगे तो वो सिक्स भी बनाता है, जैसे एच टू एस ओ फोर में आप पाओगे। पर ये बेसिक नॉलेज है कि ऑक्सीजन तो ये तो फिक्स ही बनाएगा कि इसको दो बनाने हैं, और जो कार्बन है उसको चार ही बनाने हैं, अपना नाइट्रोजन है इसको तीन इलेक्-, मतलब इलेक्ट्रॉन चाहिए, तीन बॉन्ड इसको बनाने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आपने देखा जो मैंने अभी लिखा सी टू एच टू, तो आपको सिंपल आपने नॉलेज का यूज किया, भाई कार्बन तो चार ही बॉन्ड बनाएगा और हाइड्रोजन एक ही बॉन्ड बनाएगा, तो हमने इसी का यूज करते हुए हमने स्ट्रक्चर बना ली। और इलेक्ट्रॉन्स को देखोगे तो यहाँ एक इलेक्ट्रॉन बनाओ, यहाँ बनाओ, तो छह इलेक्ट्रॉन तो ये हो गए, सेवेंथ और ये एट्थ इलेक्ट्रॉन, तो एक कार्बन के आठ इलेक्ट्रॉन और चार बॉन्ड पूरे हो चुके हैं, ठीक है। तो इन्हीं चीजों का यूज करते हुए मतलब आपको आ, बनाना होता है। अगर आप सी टू एच फोर की अगर स्ट्रक्चर बनाएं तो नॉर्मल बात है, हमने क्या किया कि भाई मुझे पता है कार्बन चार बॉन्ड बनाने वाला है, तो पहले मैंने यहाँ पे दो बना दिए और ये हाइड्रोजन को यहाँ रख दिया, इसको यहाँ रख दिया और यहाँ पे ये हाइड्रोजन। अब देखो ये कार्बन ने, अगर इस कार्बन की बात करते हैं तो ये दो बॉन्ड, तीसरा और चौथा, चार ही बॉन्ड बनाए हैं और आठ इलेक्ट्रॉन इसके पूरे हो चुके हैं। तो आप नंबर ऑफ बॉन्ड फॉर्मेशन के हिसाब से भी मतलब यूज कर सकते हो कि कैसे स्ट्रक्चर आपकी करेक्ट है कि नहीं है, ठीक है। तो कई बार स्ट्रक्चर देख के उसका ये भी पूछ लेते हैं भाई ये स्ट्रक्चर ठीक है कि नहीं है। अब फिर जो इम्पोर्टेंट मतलब जो पॉइंट है वो है एलोट्रोप ऑफ कार्बन। एलोट्रोप्स क्या होते हैं, मैंने पिछले वाले लेक्चर में भी आपको बताया था। एलोट्रोप्स होते हैं जहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, डिफरेंट होती हैं, बट केमिकली वो कंपाउंड जो होगा वो सेम होगा। जिसमें हमने किसकी बात की थी, हमने डायमंड की बात की थी। कार्बन के तीन एलोट्रोप्स हैं, एक तो डायमंड है, ग्रेफाइट है और यहाँ पे बकमिनिस्टर फुलरिन है, ठीक है। अब यहाँ अगर बात करें, यहाँ क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, सी सिक्सटी जो आपके पास है, इसमें आप अगर स्ट्रक्चर देखें तो देखो एक तो ये ऐसा पेंटागन बना हुआ है, ये पांच, ये कॉर्नर है ना, तीन चार और ये पांच, पांच कॉर्नर है, पेंटागन है और कुछ इसमें क्या है, हेक्सागन है। जैसे ये आपको दिखाई दे रहा है ना, तो ये हेक्सागन है। तो सी सिक्सटी में आप अगर देखते हैं तो जो आपके पास बारह तो पेंटागन होते हैं और जो ट्वेंटी है वो हेक्सागन आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। तो आपको जो बकमिनिस्टर फुलरिन है इसके बारे में सिंपल यही प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए कि कितने नंबर ऑफ हेक्सागन है और कितने नंबर ऑफ पेंटागन यहाँ पे प्रेजेंट है। तो पेंटागन ट्वेल्व है और जो हेक्सागन है वो कितने हैं, यहाँ पे अपने पास ट्वेंटी है, ठीक है। फिर बात जो होती है, डिफरेंस पूछा जाता है हमसे डायमंड का और ग्रेफाइट का। सब जानते हैं कि भाई जो डायमंड है वो सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है और जो ग्रेफाइट है वो बहुत ज्यादा स्मूथ और स्लिपरी होता है। ग्रेफाइट अगर आप देखेंगे तो बहुत अच्छा कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, जो कि नॉन मेटल्स मतलब होते नहीं है, पर उसमें से ग्रेफाइट जो है वो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। डायमंड जो है आप जानते हैं कि अगर प्योर आपके पास कार्बन है उसको प्रेशराइज करके भी आप उसको बना सकते हैं, सिंथेटिक मतलब डायमंड आपको देखने को मिलते हैं। फिर अगर आप बात करते हैं कि डायमंड जो है, जो ग्लास होता है उसकी कटिंग में इसका यूज किया जाता है। जो आई होता है, आई मतलब जो अपनी आंख है, उसमें अगर किसी को कैटरेक्ट है उसका ऑपरेशन करने में भी डायमंड का यूज किया जाता है। ग्रेफाइट आप जानते हैं एज अ ल्यूब्रिकेंट का में इसका यूज किया जाता है, जो पेंसिल होती है उसके लिड जो होती है उसमें इसका यूज किया जाता है। तो अब अगर आप स्ट्रक्चर के बेसिस पे देखें तो एक कार्बन ने यहाँ पे कितने बॉन्ड बना रखे हैं, चार बॉन्ड बना रखे हैं। चारों के चारों, चारों यहाँ पे ऑक्यूपाइड हैं, कार्बन का कोई भी इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं है, मतलब ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकता। पर अगर आप यहाँ पे देखें इस कार्बन ने ये सराउंडेड है एक, दो और तीन, तीन बॉन्ड इसने बनाए हैं और जो चौथा जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पे फ्री है। इसी वजह से जो ग्रेफाइट है वो क्या कर रहा है, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। तो यहाँ पे अगर आप स्ट्रक्चर आप देखो तो यहाँ पे ऐसे क्या बनी हुई है, ऐसे स्लिट्स ही बनी हुई है, ठीक है, जो हेक्सागन की हैं। और ये जो प्लेट्स हैं ऊपर, इसी वजह से ये स्लिपरी भी काफी ज्यादा होता है और इलेक्ट्रॉन फ्री है तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो हेक्सागन यूनिट है और यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन्स ऐसे जुड़े हुए ना, कार्बन के चार पार्ट हैं, तो ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है। तो स्ट्रक्चर के बेसिस पे आप बता पाते हैं कि ग्रेफाइट ने क्यों इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट की और डायमंड ने क्यों नहीं की, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद होनी चाहिए। फिर हमें ये देखना है कि यहाँ पे बात की गई है कि भाई इतना वर्सेटाइल नेचर कैसे है कार्बन का, क्योंकि पहली प्रॉपर्टी हमने बात की थी कि भाई जो कार्बन है एक तो वो टेट्रावेलेंट है, कैसा है, टेट्रावेलेंट है, वैलेंसी चार है उसकी, और वैलेंसी चार होने के उसमें अब उसने क्या किया, आ, क्योंकि शेयरिंग ऑफ यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होती है और कैटिनेशन में जो हमने कहा कि भाई सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी इसकी काफी ज्यादा है, ठीक है। अपने आप में ये सत्तर, सत्तर है, अस्सी है, इतने नंबर ऑफ कार्बन को अपने आप आप से क्या कर लेता है, जोड़ लेता है, और सारे तरीके के बॉन्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। आपको सिंगल बॉन्ड भी देखने को मिलेगा, डबल बी, ट्रिपल बी, और जिसमें आप क्या कैटेगराइज करते हैं, अगर कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो आप उनको क्या बोल देते हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड्स बोल देते हैं, और अगर वहां पे डबल या ट्रिपल बॉन्ड है तो उनको आप क्या बोलेंगे, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स आप बोलेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ है सिंगल बॉन्ड है तो वहां पे क्या बोल दोगे, सैचुरेटेड कंपाउंड। अगर डबल और ट्रिपल बॉन्ड है तो आप उनको बोलोगे अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स, ठीक है। क्योंकि ये जो आपने बॉन्ड जो बनाया है कार्बन और कार्बन का, ये काफी ज्यादा स्टेबल होता है। सिलिकॉन की भी चार ही वैलेंसी है, पर वहां पे बॉन्ड बहुत ज्यादा स्टेबल यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है।
और सेम चीज यहाँ पे है कि भाई ये जो बात बताई गई है कि भाई कार्बन टेट्रावेलेंट है, चार वैलेंसी है इसकी, तो ये बॉन्डिंग कर लेता है किसके साथ, खुद के साथ तो करता ही है, और जो मोनोवैलेंट अलग-अलग एलिमेंट है उनके साथ कर लेता है, जैसे ऑक्सीजन के साथ भी करेगा, मोनोवैलेंट नहीं वो डाइवैलेंट है, हाइड्रोजन के साथ भी कर सकता है, नाइट्रोजन के साथ भी, सल्फर के साथ, क्लोरीन के साथ, इन सारे एलिमेंट्स के साथ वो क्या करता है, बॉन्डिंग करता है, और जो बॉन्ड बनाता है वो काफी स्ट्रॉन्ग बनाता है, ठीक है। अब देखो, अगर आप एलिमेंट्स की मतलब बॉन्डिंग की बात करते हैं तो ऐसा कभी नहीं होना चाहिए भाई एक कार्बन बहुत छोटा है और एक कार्बन मतलब नॉट कार्बन, एक एलिमेंट बहुत छोटा और एक एलिमेंट बहुत ज्यादा बड़ा है, ये बॉन्डिंग ज्यादा स्टेबल नहीं होती। जो सिमिलर साइज वाले जो होते हैं उनकी जो बॉन्डिंग होती है वो काफी ज्यादा स्टेबल होती है, ठीक है। यहाँ पे तो कुछ जो बात याद रखने की थी वो सिंपल यही थी। फिर बात यहाँ पे है कि अगर आप कार्बन की बात करते हैं तो टेट्रावेलेंसी वहाँ है, कैटिनेशन आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले अगर आप बात करते हैं कि भाई पहले सिंपल बात ये थी कि भाई जितने भी अपने पास जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं वो सिर्फ लिविंग सिस्टम से ही मतलब वो बने हुए हैं, इसके अलावा नहीं बन सकते, ठीक है। ये किसने बताया था, जो वाइटल थ्योरी थी उसने ये कहा था कि भाई जो लिविंग मतलब नेचर से ही जो अपना कार्बन कंपाउंड्स है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है वो बन सकते हैं। फिर जो साइंटिस्ट थे वोलर, उन्होंने कहा कि, उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने अपनी लैब में जो यूरिया था वो बना के वहां पे दिखाया। तब ये नॉर्मल बात ये हो गई कि भाई जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ नेचर से ही मतलब प्रोड्यूस होके आ रहे हैं, हम लैब में भी जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनको फॉर्म कर सकते हैं। फिर जो नेक्स्ट कैटेगरी हमारे पास है वो सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स आपको पढ़ने हैं। सैचुरेटेड है सिंपल बात है जहां पे सिंगल बॉन्ड आपको मिलेगा, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स हैं जहां पे डबल बॉन्ड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सिंगल बॉन्ड मैंने आपको बता ही दिया था कि आपको कैसे कैसे बनाना है, ठीक है। पर कुछ जो फार्मूला है, नाम है, वो कैटेगरी अब हम बना लेते हैं। सबसे पहली बात तो अगर आप बात करते हैं कि जिसमें सिंगल बॉन्ड होता है, अगर कार्बन ने कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बनाया है, ये सैचुरेटेड कैटेगरी में आता है, और इनको आप क्या नाम देते हैं, इनको आप बोलते हैं एल्कीन्स। क्या नाम देते हैं आप इनको, एक मिनट, एल्कीन्स आप इनको बोलते हैं, ठीक है। और अगर जहां पे डबल बॉन्ड आ रहा है कार्बन और कार्बन के बीच में, और जहां पे ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है कार्बन और कार्बन के बीच में, ये दोनों अनसैचुरेटेड कहलाएंगे, इसको आप एल्कीन बोलते हैं। और जो ट्रिपल बॉन्ड वाला है इसको आप एल्काइन बोलते हैं, एल्काइंस, ठीक है। तो एल्केन होते हैं सैचुरेटेड, एल्कीन और एल्काइंस होते हैं अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स, ठीक है। अब यहाँ पे नॉमेनक्लेचर दिया जाता है आईयूपैक के थ्रू, आईयूपीएसी जो नॉमेनक्लेचर आप कहते हैं कि अगर जो नंबर ऑफ़ एटम है कार्बन मतलब जो है, वो सिर्फ़ एक है तो वहाँ पे जो वर्ड यूज़ किया जाता है, वो मिथ वर्ड यूज़ किया जाता है, ठीक है? दो कार्बन है तो वहाँ पे इथ यूज़ किया जाएगा, तीन है प्रोप यूज़ किया जाएगा, चार है ब्यूट यूज़ किया जाएगा, पाँच है तो पेंट यूज़ किया जाएगा, छह है हेक्स किया जाएगा, सात है हेप्ट किया जाएगा, और आठ है ओक्ट यूज़ किया जाएगा, और नौ है तो नॉन यूज़ किया जाएगा, ठीक है? और अगर आप नॉर्मल ये देखें कि आपके पास अगर कार्बन क्या है, एक ही कार्बन है और अगर वहाँ पे कार्बन सिर्फ़ सिंगल बॉन्ड बना रहा है, डबल नहीं है, तो पीछे वर्ड जो लग जाएगा, क्योंकि हमने इसमें कैटेगरी बनाई एल्केन, तो पीछे ए एन जो वर्ड है वो यहाँ पे लग जाएगा, तो ये हो जाएगा मीथेन। अगर दो कार्बन है, सिंगल बॉन्ड है, तो वहाँ पे भी इथ वर्ड के पीछे क्या लग जाएगा, एन लग जाएगा, ठीक है ना। तो मतलब कि अगर सैचुरेटेड कंपाउंड है तो उनका जो आपके पास क्या मिलेगा, जो सफिक्स आपको देखने को मिलेगा वो मिलेगा एन। तो वही हमने किया प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन, हेक्सेन, ठीक है। तो अगर आपको सिंपल ये बोल दिया जाए कि भाई आपको जो हेक्सेन है, ठीक है, क्या है, हेक्सेन है, उसकी आपको स्ट्रक्चर बनानी है, उसका फॉर्मूला आपको बताना है, ठीक है। हेक्सेन का आप कैसे बनाने वाले हैं, पहले तो आप जो कार्बन है सिक्स वो बना लीजिए सिंगल बॉन्ड के साथ, क्योंकि एन है तो मतलब एल्केन है, सिंगल बॉन्ड वहाँ पे मिलेगा। तो ये हमने तीन बनाए, एक आप और बना लीजिए, फिर आप सारे कार्बन के चार जो बॉन्ड है वो कंप्लीट कर दीजिए। तो ये आपने किया, सब कार्बन के आपने क्या बॉन्ड पूरे कर देंगे, आप चार बॉन्ड पूरे कर देंगे। तो ऐसे अगर आप करते जाएँगे तो नॉर्मल बात है, यहाँ पे हाइड्रोजन लगाते जाइए और ये क्या बन जाएगा, यहाँ पे आपके पास हेक्सेन बन जाएगा। हाइड्रोजन तो डबल बॉन्ड बनाने से रहा, तो ऐसे हेक्सेन आप बनाएँगे। सारे कार्बन के अगर आप यहाँ कैलकुलेट करेंगे तो सब कार्बन के आपको यहाँ पे सिंगल बॉन्ड ही नजर आएँगे, ठीक है। फिर अगर बात की जाए, ऐसे कोई भी कार्बन एटम मतलब कोई भी एलिमेंट आपको दिया जा सकता है, हेक्सेन दिया जा सकता है, ऑक्टेन दिया जा सकता है, नोनेन दिया जा सकता है, ठीक है, कोई भी, ठीक है। तो सिंगल उसमें तो आपको सिंपल इतना ही देखना है कि सिंगल बॉन्ड बनाते जाइए, कार्बन के चार बॉन्ड पूरे कीजिए और हाइड्रोजन सिर्फ अपना एक ही बॉन्ड पूरा करने वाला है, ठीक है। इसमें तो सिंपल इतनी बातें थी जो आपको याद रखनी है। फिर बात आ जाती है कि एक तो आप नॉर्मल बना रहे हैं कि आपके पास सिंपल आपने ऐसे किया, ये तो एक नॉर्मल स्ट्रक्चर आपके पास है। होता क्या है कि आप इनके आइसोमर्स भी बनाते हैं। क्या है, आइसोमर्स बनता है। आइसोमर्स जहाँ पे फॉर्मूला सेम रहेगा बट स्ट्रक्चर डिफरेंट होगी, ठीक है। क्या है आइसोमर्स, क्या होते हैं, जहाँ पे फॉर्मूला सेम रहे बट जो आपने आपके पास जो कंपाउंड है उसकी जो स्ट्रक्चर है वो वहाँ पे डिफरेंट हो जाए। जैसे कार्बन मैंने चार लिए, एक तो स्ट्रक्चर हमने ऐसे बना दी, एक की हमने कैसे बना दी, ये कार्बन ऐसे लेके और यहाँ पे एक कार्बन लगा दिया। कार्बन चार ही है, हाइड्रोजन भी सेम ही होंगे, फार्मूला सेम रहेगा, बट स्ट्रक्चर जो होगी वो डिफरेंट होगी, ठीक है। सिंपल सी बात क्या है बच्चों, अगर नाम दूसरा हो जाता है तो वो जो कंपाउंड होगा वो भी डिफरेंट होगा। जैसे अगर आप इसका नाम लिखते हैं, मैं हाइड्रोजन नहीं बना रही हूँ किसी के भी, सिंपल मैंने ऐसे लिखा और एक स्ट्रक्चर आपने ऐसे बनाई है, तो इन दोनों का नाम क्या है, इन दोनों का नाम डिफरेंट है, तो एक कंपाउंड भी डिफरेंट होंगे, पर एक दूसरे के क्या होंगे, आइसोमर, क्योंकि फार्मूला सेम है, ठीक है। अब इसका नाम अगर आप रख रहे हैं, नॉर्मल बात है, सिंगल बॉन्ड है तो एन उस कैटेगरी में आएगा, चार बॉन्ड है तो ब्यूट वर्ड हो जाएगा, ब्यूटेन आप इसको लिख देंगे। और अगर आप इसमें देखें तो अब यहाँ पे क्या रूल यूज किया जाता है कि आप ब्रांचिंग मतलब जहाँ पे भी उसको सबसे लोवेस्ट नंबर मिलता है आप वहाँ से शुरू करने वाले हैं। अब चाहे यहाँ से कर लीजिए, यहाँ से बीच में से शुरू नहीं करेंगे, ठीक है, बीच में से शुरू नहीं करेंगे। अगर यहाँ से करते हैं तो वन टू और ये थ्री हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, पहले लिखोगे ब्रांचिंग को, ठीक है, तो दूसरे पोजीशन पे यहाँ पे क्या आएगा, ये सी एच थ्री आएगा ना, क्योंकि तो आप लिखोगे टू मिथाइल और नॉर्मल लाइन में क्या अपना इसका नाम लिख दो तो ये हो जाएगा प्रोपेन, टू मिथाइल प्रोपेन इसका नाम हो जाएगा। वो ब्यूटेन था, ये टू मिथाइल प्रोपेन है, तो ये क्या है, एक दूसरे के आइसोमर्स हैं, पर फॉर्मूला दोनों का ही क्या है, सेम होगा। जैसे ये यहाँ पे स्ट्रक्चर, ये तो अपना है ब्यूटेन के बनाए गए हैं ना, टू मॉलिक्यूल ये ब्यूटेन के जो बना रखे हैं, पर इनका नाम अलग-अलग है, तो जो कंपाउंड होगा वो भी डिफरेंट होगा। फिर आपको साइक्लोहेक्सेन जो है उसकी स्ट्रक्चर आपको पता होनी चाहिए कि भाई साइक्लोहेक्सेन को ऐसे बनाया जाता है, ये कार्बन है, हर कॉर्नर ऐसे कार्बन को दिखाता है। जैसे मैं <clears throat> अगर ऐसे बना देती हूँ तो यहाँ पे ये हर कॉर्नर, हर कॉर्नर कार्बन को बताएगा, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। जैसे अगर ऐसे बना दिया जाए तो यहाँ पे डबल बॉन्ड है, इस कार्बन के बीच में ये डबल बॉन्ड है और ये सिंगल बॉन्ड है और यहाँ कार्बन है, ठीक है। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। फिर बेंजीन की, बेंजीन का फार्मूला और आपको स्ट्रक्चर पता होने चाहिए। बेंजीन का फार्मूला क्या है, सी सिक्स एच सिक्स यहाँ पे है। अल्टरनेट पोजीशन पे यहाँ पे आपको डबल बॉन्ड लगा देने हैं, सिंगल डबल सिंगल डबल और ये सिंगल और ये डबल, ठीक है। और ये कोई फिक्स पोजीशन नहीं है, ये घूमता रहता है डबल बॉन्ड, एक फिक्स पोजीशन पे ये नहीं है कि आप ये कहें कि भाई सिर्फ यही डबल बॉन्ड होना चाहिए, वो यहाँ नहीं आ सकता, ऐसी कोई बात नहीं होगी, ठीक है। दोनों ही स्ट्रक्चर जो होंगी वो करेक्ट होंगी, बस एक छोड़ के एक पे डबल बॉन्ड होना चाहिए, एक सिंगल होना चाहिए और दूसरा क्या होना चाहिए, डबल बॉन्ड होना चाहिए। बस यही चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है।
फिर बात अगर हम करें तो कई बार हमसे पूछ लिया जाता है कि आपको जो जनरल फार्मूला है एल्केन्स का वो आपको बताना है। ये बहुत बार पूछा गया है कि जनरल फार्मूला एल्केन्स का आपको बताना है, तो आप क्या लिखोगे, C N H two N plus में टू, ये टू एन है, एन यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन है, मतलब आपको भाई पेंटेन का फार्मूला अगर पता हो, अ, करना है कि क्या होगा, या आपको, अ, ब्यूटेन का करना है या प्रोपेन का करना है, तो नॉर्मल सी बात है, जैसे हम कार्बन वन से शुरू करते हैं, एन हमने वन ले लिया, मतलब हम मीथेन का फॉर्मूला लिखा, लिख रहे हैं, और ये टू है, इन टू में एन है मतलब वन, और ये प्लस में टू, तो ये क्या हो गया, कार्बन वन ही है और टू इंटू वन और प्लस में टू, तो ये क्या हो गया फोर। तो मीथेन का फॉर्मूला यही तो होता है। तो नॉर्मल बात है, आपको ये पता होना चाहिए कि भाई एल्केन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus में टू, ठीक है। फिर अगर आप बात करते हो कि एल्कीन का जो फार्मूला होता है जनरल फार्मूला, वो क्या होता है, C N H two N formula होता है, और एल्काइन का क्या होता है, C N H two N minus में टू, ठीक है। ये दोनों फार्मूले, दोनों नहीं ये तीनों आपको पता होने चाहिए, C N H two N plus two और C N H two N और फिर क्या है C N H two N minus में टू, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको पता करनी है, याद रहना चाहिए, क्योंकि कई बार वो फार्मूला बस पूछ लेता है जनरल फार्मूला क्या है, ठीक है। तो ये आपको याद रहे जो चीजें मैं बता रही हूँ। फिर बात होती है यहाँ पे, अ, एल्कीन आगे आएँगी कि नहीं आएँगी, मैं एक बार वो देख लेती हूँ। सीधा अभी तो फंक्शनल ग्रुप है तो हम एक बारी पढ़ लेते हैं यहीं पे एल्कीन और एल्काइंस को। देखो आपके पास मान लीजिए आपको बनाना है, क्या आप मिथीन बना सकते हैं? क्या मिथीन कभी नहीं बन सकता है, मिथीन एग्जिस्ट करेगा ही नहीं, ठीक है, नहीं कर सकता है। क्यों? हमने कहा कि कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, कार्बन हाइड्रोजन के साथ तो डबल बॉन्ड बना नहीं सकता, तो मीथीन कैसे एग्जिस्ट कर सकता है, वो नहीं करेगा। तो नॉर्मल है, आपको क्या करना है कि कार्बन डबल बॉन्ड मतलब एल्कीन का पहला मेंबर कौन होता है, आपके पास होता है इथाइन, इथीन सॉरी इथाइन तो एल्काइन में आ जाएगा ना, तो ये हो जाएगा इथीन, एल्कीन फैमिली का पहला मेंबर है। तो आपसे ये बोल दिया जाता है एल्कीन का तीसरा मेंबर बनाइए। अगर ये पहला मेंबर है तो दूसरा मेंबर कौन हो जाएगा, प्रोपीन, और, अ, यहाँ पे तीसरा अपने पास कौन हो जाएगा, ब्यूटीन, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है कि तीसरा चौथा ये नहीं करना कि चार है तो चार कार्बन यहाँ पे लगा दो। तो एल्कीन का पहला मेंबर इथीन होता है। तो अगर आपको क्या बनाना है यहाँ पे मिथीन, अ, मिथीन कह रहे हैं, इ-, अ, इथीन बनाना है, तो क्या बनाएँगे? कार्बन डबल बॉन्ड, कार्बन, और यहाँ पे ये हाइड्रोजन आ जाएँगे क्योंकि कार्बन के चार बॉन्ड पूरे कर दीजिए, बात खत्म, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर किसकी हो जाएगी? इथीन की स्ट्रक्चर हो जाएगी, ठीक है। फिर आप और का भी बना सकते हैं, और यहाँ पे भी जैसे एल्केन में पीछे ए एन लग रहा था, यहाँ पीछे क्या लग जाता है? ई एन ई यहाँ पे लग जाएगा एल्कीन के केस में, और एल्काइन के केस में वाई एन ई यहाँ पे लग जाएगा, ठीक है। अब देखो अगर आपके पास मेंबर हैं, मतलब आपको प्रोपीन बनाना है, देखो अगर प्रोपीन है मतलब एक ही जगह डबल बॉन्ड आएगा, ये नहीं है कि यहाँ डबल बॉन्ड लगा दो और यहाँ भी लगा दोगे, नहीं। तो यहाँ अब आपको बॉन्ड पूरे करने हैं, तो बॉन्ड पूरे कर दोगे तो यहाँ ये भी, क्योंकि चार कार्बन के बॉन्ड पूरे करने हैं आपको, यहाँ पे कार्बन के तीन बॉन्ड पूरे हो चुके हैं, एक ये कर दीजिए, यहाँ दो हो चुके थे, तो ये आपको करना है, ठीक है। तो नाम आपको कुछ ऐसे ध्यान रखने हैं। इसका नाम क्योंकि एक ही जगह पे मतलब डबल बॉन्ड है तो प्रोपीन इसका नाम हो जाएगा, ठीक है, या प्रोप वन इन, क्योंकि पहली पोजीशन पे ही क्या हो गया, डबल बॉन्ड। जैसे आप अगर ऐसे करते हैं कि यहाँ हमने डबल बॉन्ड लगा दिया और इसका नाम आपको रखना है, तो ध्यान रखिएगा कि ये पहली पोजीशन पे ही डबल बॉन्ड नहीं है, ये दूसरी पोजीशन पे, पहली पे है ही नहीं, तो पहली दूसरी आपको डबल बॉन्ड की पोजीशन बतानी पड़ेगी, ये तीसरी और ये चौथी। अब देखो इसका नाम क्या रखोगे, देखो है तो चार ही कार्बन, पर आप लिखोगे ब्यूट, कितने पे आएगा यहाँ पे, ये सेकंड पोजीशन ब्यूट टू इन आप लिखोगे, आपको बतानी पड़ेगी पोजीशन कौन सी है, इसको ब्यूटीन नहीं लिख सकते हो, दूसरी पोजीशन पे यहाँ पे क्या है, जो डबल बॉन्ड है वो यहाँ पे प्रेजेंट है, तो इस हिसाब से आपको देख के बताना पड़ेगा, ठीक है। फिर अगर बात की जाए कि सेम आप एल्काइन की बात करें तो सबसे पहला जो मेंबर है उसका फॉर्मूला और उसका कॉमन नेम आपको पता होना चाहिए। अगर ये है तो इसको एक तो इथाइन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इथाइन बोलते हैं, एक इसको एसिटाइलिन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एसिटाइलिन गैस। कई बार लिख देते हैं भाई एसिटाइलिन गैस का फॉर्मूला बता दीजिए, तो यही है वो एसिटाइलिन गैस, ठीक है। फिर अगर आप और आगे लिख सकते हैं कि भाई आपके पास तीन कार्बन है, वहां पे डबल ये ट्रिपल बॉन्ड है, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास, ये हो जाएगा अपने पास प्रोपाइन, ठीक है। और या फिर कॉमन नेम भी आप इस, इसका लिख सकते हैं, क्योंकि दो कार्बन को हम एसिटाइलिन बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, एसिटाइलिन बोलते हैं, तो ये हो जाएगा मिथाइल एसिटाइलिन। तो कुछ ऐसे नाम रखा जाता है इसका कॉमन, पर आईयूपीएसी में यही रखा जाएगा, जैसे पीछे भाई वाई एन नहीं लगाना, तीन कार्बन है तो ये प्रोप प्रोपीन यहाँ प्रोपाइन जो है इसका नाम हो जाएगा, ठीक है।
फिर है अपने पास फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप क्या है कि जो नॉर्मल आपके पास चेन थी, अगर उसमें से आप हाइड्रोजन हटा के कोई और ग्रुप लगा देते हैं और जो उस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज बदल दे, उसको आप बोलते हो फंक्शनल ग्रुप। उसमें कौन कौन है? हेलोजन्स हैं आपके पास, अल्कोहल है, एल्डिहाइड है, कीटोन है और कार्बोक्सिलिक है। हेलोजन्स में आपके पास क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और फ्लोरीन हो सकता है। और अल्कोहल में आपके पास कौन सा ग्रुप होता है? OH होता है। एल्डिहाइड में CHO group होता है। कीटोन में कार्बन और कार्बन के बीच में, मतलब ये सेंटर में आता है ये ग्रुप, तो वो कीटोन होता है। कार्बो, कार्बोक्सिलिक होता है सी ओ ओ एच, इसको आप क्या बोलते हैं? कार्बोक्सिलिक ग्रुप बोलते हैं। फिर यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ये आप ध्यान रखिएगा कि होमोलोगस सीरीज के मेंबर आपसे पूछे जाते हैं कि भाई इसका होमोलोगस सीरीज का दूसरा मेंबर बताइए, तीसरा मेंबर बताइए, ऐसे पूछा जाता है। होमोलोगस सीरीज क्या है? देखो होमो मतलब सेम उसके हैं, सेम मतलब जैसे यहाँ अल्कोहल की सीरीज दे रखी है तो पहला मेंबर अगर अल्कोहल का ये वाला है तो दूसरा उसमें जिसमें दो कार्बन होंगे, तीसरा जिसमें तीन कार्बन होंगे, चौथा जिसमें चार कार्बन होने वाले हैं, ठीक है। और सेम है सब में OH ग्रुप है, OH है, कोई ये तो है नहीं कि मैंने अल्कोहल के ग्रुप में होमोलोगस सीरीज में एल्कीन को बिठा रखा है, ऐसा मैंने नहीं किया है। तो नॉर्मल बात है, जैसे अगर आप ये करें कि भाई सी एच फोर है, फिर आप लिख दो सी टू एच सिक्स, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? दोनों में डिफरेंस है कि भाई यहाँ पे सी एच फोर से सी टू एच सिक्स पे जाने पे कितने का डिफरेंस आया, सी एच टू यूनिट का डिफरेंस आया है। और कितने मास का यहाँ पे डिफरेंस आया है? अगर आप मास की बात करते हैं तो ट्वेल्व यूनिट का, क्योंकि कार्बन अगर आप बात करते हैं टोटल फोर्टीन का हो गया ना हमारे पास, हाँ, क्योंकि अकेले कार्बन का मास कितना हो जाता है ट्वेल्व, और अपने पास हाइड्रोजन का हो जाएगा। तो यहाँ पे होमोलोगस सीरीज में अगर आपको डिफरेंस देखना होता है तो 14 यूनिट का मास आपको देखने को मिलेगा हर एक उसमें। यहाँ से यहाँ में 14 यूनिट का मास डिफरेंस आया और सी एच टू यूनिट का फर्क आया, अगले में भी यही डिफरेंस आएगा, मतलब कि आप क्या करोगे, कार्बन तीन हो जाएँगे और हाइड्रोजन आपके पास कितने हो जाएँगे, यहाँ पे एट हो जाएँगे। तो ये डिफरेंस भी कितने का है, सी एच टू यूनिट का और फोर्टीन यूनिट मास का है, ठीक है। तो आपसे कई बार आइडेंटिफाई करा लेते हैं कि आप ये बताइए कि क्या ये सारे मेंबर्स होमोलोगस सीरीज के हैं कि नहीं हैं, और इनमें से जो ओड वन है उसको हटा दीजिए, ठीक है। जैसे मैं इस अल्कोहल वाली सीरीज में क्या करूँ, यहाँ पे एल्कीन को डाल दूँ तो आप ये कहोगे कि भाई ये तो ओड है, ओड मतलब इनसे अलग है, होमोलोगस सीरीज की अल्कोहल वाली सीरीज में एल्कीन कैसे आ सकता है, ठीक है। तो ऐसे आपको पहचानना होता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ किस चीज का डिफरेंस है, मास का डिफरेंस है। यहाँ पे केमिकल प्रॉपर्टीज में डिफरेंस नहीं आता होमोलोगस सीरीज में, सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टी में डिफरेंस आएगा, क्योंकि मास बदल रहा है तो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये आप, ये पूरा जो अभी मैंने बताया वो सब कुछ यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस आएगा, सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस आ सकता है, केमिकल प्रॉपर्टीज यहाँ पे आ, सिर्फ फंक्शनल ग्रुप बताएंगे होमोलोगस सीरीज में, आ, वो सिमिलर रहने वाली है, कोई डिफरेंस नहीं आने वाला, ठीक है। फिर बात जो हम कर रहे हैं नेक्स्ट है पूरा नॉमेनक्लेचर का। नॉमेनक्लेचर में सबसे पहले हम हेल्को, जो अपने फंक्शनल ग्रुप है उसकी बात कर रहे हैं और उसमें भी हेलो ग्रुप की। अब देखो, अब यहाँ पे प्रीफिक्स जो है, प्री मतलब पहले जो लगाया जाता है, तो यहाँ पे जैसे क्लोरो लगा दिया गया और कार्बन कितने, तीन, प्रोपेन, क्लोरोप्रोपेन। अगर ब्रोमो लगाया है तो ब्रोमोप्रोपेन, क्योंकि तीन ही कार्बन है और ब्रोमो एज अ सब्सटीट्यूएंट वहां पे लगा दिया गया तो ब्रोमोप्रोपेन इसका नाम हो गया। अल्कोहल का सफिक्स का मतलब होता है बच्चे जो पीछे लगाया जाता है, सफिक्स का मतलब होता है जो पीछे लगाया जाए, प्रीफिक्स मतलब जो पहले लगाया जाता है, जैसे हिंदी में हम उपसर्ग और प्रत्यय जिसको कहते हैं, ठीक है ना, तो वही चीजें यहाँ पे है। तो सफिक्स जो बाद में लगाया जाए तो अल्कोहल में ओएल लगाया जाता है। जैसे आपके पास क्या है, आपके पास मान लीजिए मीथेन था, मीथेन आप किसको लिख रहे थे, सी एच फोर को, हमने एक एच हटा दिया, हमने एक एच हटा दिया, ओ एच यहाँ पे लगा दिया। अब इसका नाम क्या हो जाएगा, पहले हमने लिखा था मीथेन, क्या लिखा था, मीथेन। हमने क्या किया, हमने यहाँ से जो आपने ये लगा रखा था ना एन, जो ये वर्ड था ए एन ई, इसको हमने क्या कर दिया मीथेनोल में, क्योंकि ओ एल होता है ना मीथेनोल, ये हमने लगा दिया। बात समझ में आ गई? या इथेनॉल आप लिख रहे हैं, प्रोपेनोल आप लिख रहे हैं, तो ये डिफरेंस यहाँ पे आ जाएगा कि अल्कोहल में पीछे ओ एल लगाया जाता है तो ये प्रोपेनोल हो गया। एल्डिहाइड में बच्चे यहाँ पे ए एल लगाया जाता है, अल्कोहल में ओ एल लगाया जाता है, एल्डिहाइड में ए एल लगाया जाता है, जैसे प्रोपेनल हो जाएगा। सेम चीज यहाँ पे कि कार्बन आपका एक ही रहने वाला है, तो पहला मेंबर ये हो जाता है, इसका कॉमन नेम भी आपको पता होना चाहिए, इसको फॉर्मेल्डिहाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फॉर्मेल्डिहाइड। कुछ ये ऐसा दिखाई देगा फॉर्मेल्डिहाइड, और वैसे ये मीथेनल कहलाएगा, मीथेनल, ठीक है। और इसका कॉमन नेम क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड। और दूसरा जो इसका सेकंड मेंबर है वो एसिटल्डिहाइड कहलाएगा कि C H three C O और ये एच, वैसे नाम है इथेनल, इथेनल, और नाम क्या हो जाएगा इसका अपने पास एसिटल्डिहाइड, ठीक है। फिर कीटोन में अगर आप बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि सेंटर में लगाया जाता है और यहाँ पे तीन मेंबर हैं क्योंकि, और इसके पीछे जो वर्ड लगाया जाता है इसका सफिक्स जो है वो है वन, तो ये हो जाएगा प्रोपेनोन, आप पढ़ोगे तो प्रोपेनोन हो जाएगा। कार्बोक्सिलिक में जो लगाया जाता है वो ओइक लगाया जाता है, ओइक एसिड इसका सफिक्स होता है। तो जैसे आपके पास क्या है इथेन, आपके पास ये है स्ट्रक्चर C two H six था, हमने अपना यहाँ पे क्या हटा दिया, सिर्फ हाइड्रोजन हटाया। तो कुछ ऐसे आपको अगर स्ट्रक्चर देखने को मिले तो यहाँ पे क्या इथेनोइक एसिड हो जाएगा, ओइक यहाँ पे पीछे वर्ड लग जाएगा। वैसे तो इथेन होता ना, इथेनोइक एसिड ये हो गया, इथेनोइक एसिड, ठीक है। फिर ये मैंने बताई दिया एल्कीन और एल्काइन में कैसे आप यूज करते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है कि कीटोन में क्या यूज हुआ है और कार्बोक्सिलिक में कौन यूज हुआ है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है मैं वो आपको सारी पहले मैं बता देती हूँ। जैसे एच सी ओ ओ एच, ये इंपॉर्टेंट है, इसका नाम आप कॉमन याद रखिएगा। इसको आप बोलते हैं फॉर्मिक एसिड। क्या बोलते हैं? Formic acid. अगर एक मैं यहाँ पे और आपके पास कार्बन में रख दूं तो ये अपना होता है एसिटिक एसिड, जो विनेगर में भी होता है, एसिटिक एसिड। और जो अपने पास कीटोन का पहला मेंबर होता है C H three C O और ये सी एच थ्री, इसका कॉमन नेम बहुत फेमस है, इसको एसीटोन बोलते हो बच्चे। आप क्या बोलते हो? एसीटोन, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। फिर अगर आप बात करें कि और मैंने फॉर्मेल्डिहाइड और एसिटल्डिहाइड मैंने आपको बता ही दिया है। एक आपको ऐसे स्ट्रक्चर में आपको नाम पता होना चाहिए, यहाँ भी कार्बन है और ये ऊपर भी ये सी एच थ्री है। एक इसका नाम आपको बताना है कि क्या आप नाम रखेंगे। ये टेंथ के हिसाब से हम बात कर रहे हैं, इलेवेंथ में तो बहुत ज्यादा नॉमेनक्लेचर का पार्ट आ जाता है। इसमें देखो यहाँ से मैंने नॉमेनक्लेचर शुरू किया, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। अब यहाँ पे दो मिथाइल आ रहे हैं दूसरी पोजीशन पे, तो आप क्या नाम याद रखोगे, रखोगे इसका टू टू, दो मिथाइल है ना, तो दो पोजीशन पे दो मिथाइल है, तो हमने two two di methyl, di methyl, और कितने कार्बन है यहाँ पे, यहाँ पे तीन है, तो आप लिख दोगे टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन, इसका नाम हो जाएगा प्रोपेन, ठीक है ना। तो सिंपल यही बात आपको याद रखनी है, कुछ नॉमेनक्लेचर्स की कुछ और है हमारे पास। अब यहाँ पे ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, saturated hydrocarbon will generally give a clean flame, जो अपने पास होती है ना, जैसे ब्लू फ्लेम जो होती है, जो गैस तब हम ऑन करते हैं, तो जो क्लियर फ्लेम है वो आपको सैचुरेटेड कंपाउंड्स देते हैं, और अनसैचुरेटेड जो कार्बन कंपाउंड्स हैं वो येलो फ्लेम के साथ जलते हैं और बहुत ज्यादा उसमें से स्मोक, ब्लैक स्मोक जो है वो रिलीज होती है। ऑल ओवर जैसे एल्केन को अगर आप जला रहे हैं जो सैचुरेटेड कंपाउंड है तो वो क्लियर फ्लेम के साथ, क्लीन फ्लेम के साथ जलेगा। अनसैचुरेटेड कंपाउंड को अगर आप जला रहे हैं तो वो येलो फ्लेम के साथ जलने वाला है। जैसे मोस्टली जो अपनी गैस आपने देखा होगा तब हम उसको बंद करते हैं तो ब्लू क्लियर फ्लेम के साथ जलती है, पर जैसे ही उसमें क्या हो जाता है, उसके जो होल्स हैं वो बंद होना शुरू हो जाते हैं। ये वाले होल्स जो हैं, जैसे चाय गिर गई या कुछ और चीज इसमें गिर गई तो होल्स बंद हो जाएँगे, तो प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं जा पाती, तो उसमें से भी येलो फ्लेम निकलती है। और बर्तन अगर आप इस पे रखोगे तो वो कैसा हो जाएगा, वो बर्तन जो है वो ब्लैक होना शुरू हो जाएगा, ठीक है।
अब यही चीज है कि इनकम, ये चीज लिखी गई है, however limiting the supply of air result in the incomplete combustion of even saturated hydrocarbon, जो मैंने अभी समझाया, गिव्स अ सूटी फ्लेम, मतलब वहाँ भी धुआँ निकलना शुरू हो जाएगा। The gas kerosene stove used to home as inlets for air, so the sufficient oxygen rich mixture in the burn give a clear clean blue flame. मतलब उनमें होल्स इसी वजह से होता है ताकि भाई जो ऑक्सीजन है वो प्रॉपर पहुँच पाए और जो क्लियर जो ब्लू फ्लेम है वो आपको मिले, ठीक है। यही वो बात कर रहा है कि बर्तन भाई काले होना शुरू हो गए तो ये समझ जाइए कि जो होल्स हैं वो ब्लॉक होना शुरू हो गए और जो फ्यूल है वो वेस्ट हो रहा है, प्रॉपर बर्निंग नहीं हो रही है, ठीक है। फिर क्या है, fuel such as coal and petroleum have some amount of nitrogen उनमें होता है, सल्फर उनमें होता है। Their combustion result in the formation of oxide of sulphur and, uh, oxide of nitrogen, मतलब NO2 आपको देखने को मिलेगा और आपको क्या है सल्फर के ऑक्साइड आपको देखने को मिलेंगे इन फ्यूल्स में। मतलब अगर आप कोल और पेट्रोलियम जला रहे हैं तो वो साथ में NO2, SO2 release करेंगे, CO2 तो बाहर रिलीज करते ही करते हैं वो, ठीक है। अब देखो, अ, अब सब्सटेंस की बात की गई है कि कौन, अ, विद फ्लेम जलेगा और कौन विदाउट फ्लेम जलेगा, तो ये पार्ट भी इंपॉर्टेंट है। और जो ऊपर वाला है ये भी DSSSB में पूछा गया था कि ब्लू फ्लेम के साथ कौन जलता है या फिर येलो फ्लेम के साथ कौन जलता है। अब देखो ये हम बात कर रहे हैं कि what happens when the wood और अ कोल स्टार्ट टू बर्न, कि क्या होता है तब एक लकड़ी जले और एक कोल बर्न होना शुरू होता है। You have seen above that the candle और the LPG in the gas stove burn with the flame. वो किसके साथ जलते हैं? फ्लेम के साथ वो जलते हैं। मतलब जैसे आपने कैंडल में वो फ्लेम देखी है तो उसके साथ वो बर्न होते हैं। However you will observe the coal और charcoal in an angithi sometime just glow red and give out heat without a flame. कुछ सब्सटेंसेस ऐसे हैं जैसे आपने कोयले को देखा होगा, सिर्फ वो लाल ऐसे आपको होता हुआ नजर आता है, वो फ्लेम के साथ नहीं जलता है। तो इसका कारण क्या है? This is because a flame is only produced when gaseous substance burn. अब ध्यान दीजिएगा कि जो फ्लेम है वो सिर्फ कब रिलीज होती है, तब गैशियस सब्सटेंस जो है वो बर्न होता है। When a wood or a charcoal is ignited, the volatile substance present vaporize and burn with a flame in the beginning. कि जो आप कोयला स्टार्टिंग में जलाते हैं तो उनमें जो गैस वहाँ पे है पहले वो रिलीज होती है और वो फ्लेम के साथ जलती है, ठीक है, और बाद में तो वो गैस वहाँ से खत्म हो जाती है, तो फिर वो कैसे हैं विदाउट फ्लेम वहाँ पे क्या होते हैं, बर्न होते हैं, ठीक है। फिर क्या है, अ, ये एक टॉपिक यहाँ पे था, एक ऊपर वाला टॉपिक था, एक यहाँ पे है। A luminous flame is seen when the atom of the gaseous substance are heated and start glow, ठीक है। ल्यूमिनस मतलब कि आपको जैसे एक तो मैं गैस ऑन कर दूँ तो क्या कमरे में रोशनी होगी? बिल्कुल नहीं होगी। पर जैसे एक लकड़ी या कुछ भी ऐसे जलाया जाता है या कोई भी और ऐसी चीज है जो येलो फ्लेम के साथ जल रही है तो वहाँ पे आपको कमरे में कुछ रोशनी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो अब देखो, the colour produced by Each element is a characteristics property of that element ठीक है? तो वही बात की गई है कि भाई किसी भी एलिमेंट को अगर आप जलाते हैं तो सबकी अपनी, जैसे मैंने कहा पिछले वाले चैप्टर में पढ़ा था हमने कि मैग्नीशियम अलग फ्लेम के साथ जलता है और सोडियम अलग फ्लेम के साथ जलता है और बेरियम अलग के साथ जलता है तो हर एक एलिमेंट की अपनी प्रॉपर्टी है कि वो अलग अलग फ्लेम देते हैं। पर आपको ये पता होना चाहिए ल्यूमिनस फ्लेम कौन सी है, ब्लू जैसे लाइट आपको नहीं देगी, येलो वाली में आपको लाइट देखने को मिलती है, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है, कोल और पेट्रोलियम की फॉर्मेशन की बात की गई है। वैसे तो आपने ये एसएस में बहुत बार पढ़ा है कि कोल और पेट्रोलियम की फॉर्मेशन किस तरीके से होती है। अब यहाँ पे सिंपल सी बात है, आपने देखा होगा कि भाई अर्थ पे जब जो बहुत सारे एनिमल्स थे या जो पेड़ थे, मिलियन ईयर एगो की बात है कि भाई कुछ ऐसे मतलब अर्थ क्लाइमेटी मतलब कुछ ऐसा वहाँ पे हुआ कि कोई प्रॉब्लम आई कि अर्थ पे अर्थक्वेक आया, वोल्केनिक अरप्शन हुआ, तो सारी चीजें जो लेयर्स थी वो सारी सब ऊपर नीचे हो गई, जिसकी वजह से कि जो ये सारे एलिमेंट्स थे या जो ये सब्सटेंसेस थे, मतलब चाहे आप ट्रीज की बात कर रहे हैं, एनिमल्स की बात कर रहे हैं, वो एक किस्म से उस जो लेयर्स थी अर्थ की उसके नीचे वो दब गए, जिस प्रेशर के कारण यहाँ पे, और ये बहुत सालों में हुआ है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जहाँ पे ऑयल है, गैस है, वो सारी चीजें क्रिएट हुई, क्योंकि ये सब कुछ किसने किया, भाई बैक्टीरियाज तो वहाँ पे थे ही, जो कि इन चीजों को क्या कर रहे थे, स्लोली ब्रेक डाउन कर रहे थे, जिसकी वजह से उन सारी चीजों की डिकम्पोजिशन से ऑयल और क्या है, गैसेस वहाँ पे फॉर्म हुई हैं, ठीक है। तो वही है कि यहाँ पे जो आपको समुद्रों के अंदर या देखने को मिलेगा या अलग-अलग पहाड़ों के नीचे देखने को मिल जाता है, तो फॉसिल्स ऐसे ही आपको मिले हैं और ऐसे ही आपको देखने को मिले थे, ठीक है। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट रिएक्शन है वो सारी आपको याद रखनी है। कौन कौन सी है, जैसे अल्कोहल का नॉर्मल बात है, आपके पास अल्कोहल है, आपके पास है C C H three C H two O H, आपके पास अल्कोहल है। इसकी रिएक्शन अगर आप कर रहे हैं के एम एन ओ फोर के साथ, मतलब ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, बहुत बढ़िया। और एक है आपके पास K two C R two O seven, इसका पर्पल कलर होता है और इसका ऑरेंज कलर होता है। अगर आप इसकी रिएक्शन अल्कोहल के साथ करते हैं तो ये दोनों ही बहुत अच्छी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, तो इसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे, कार्बोक्सिलिक में कन्वर्ट कर देंगे। <clears throat> मतलब अल्कोहल जो था अपने पास, जो इथेनॉल था, इथेनॉल को अगर आपको किसमें कन्वर्ट करना है, इथेनोइक एसिड में कन्वर्ट करना है, तो आपको किस चीज का यूज करना पड़ेगा, आपको के एम एन ओ फोर और K two C R two O seven का आप यूज कर सकते हैं। पोटेशियम परमैंगनेट और इसको बोलते हैं पोटेशियम डाइक्रोमेट, ये बहुत अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं। फिर बात की गई है एडिशन रिएक्शन की कि अनसेचुरेटेड कंपाउंड से आपको क्या बनाना है, सैचुरेटेड कंपाउंड आपको बनाना है। तो ये आपको हाइड्रोजनेशन के नाम से भी आप पढ़ते हैं और निकल कैटालिसिस मतलब जो रिएक्शन है उसके नाम से भी आप पढ़ते हैं। और ये यहाँ पे आप ये याद रखिएगा, हाइड्रोजनेशन ऑफ वेजिटेबल ऑयल्स, ये बहुत काम की बात है। देखो क्या है यहाँ पे, कि जो वेजिटेबल ऑयल होता है वो क्या होता है, एक अनसेचुरेटेड कंपाउंड आपके पास होते हैं, ठीक है। और फिर अगर आप बात करते हैं the carbon chain while animal fat have a saturated hydrocarbon chain. जो आपके पास क्या होता है, ऑयल होता है, वो तो आपके पास अनसेचुरेटेड होगा, पर जो फैट होते हैं वो आपके पास सैचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं, hydrogenation of vegetable oil. Vegetable oil का हाइड्रोजनेशन मतलब क्योंकि जिसके पास डबल बॉन्ड होता है वो अनसेचुरेटेड कंपाउंड है और ये ऑयल होते हैं बच्चे, ये क्या होते हैं, ऑयल। तो ऑयल का हम क्या कर रहे हैं, वेजिटेबल ऑयल्स का हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजनेशन, मतलब इनको हम हाइड्रोजन इनमें ऐड करा रहे हैं तभी ये सेचुरेट हो पाएँगे, मतलब सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो पाएँगे। तो ये किसकी हेल्प से किया जाता है, जैसे यहाँ पे क्या है, ये मेटल है, निकल मेटल है, तो इसमें क्योंकि स्पेस प्रेजेंट होता है निकल में, छोटे-छोटे पोर्स होते हैं जिसमें हाइड्रोजन ट्रैप हो जाती है। क्या है, हाइड्रोजन जो है वो यहाँ पे ट्रैप हो जाती है, और हाइड्रोजन इसमें अगर ट्रैप होगी तो यहाँ पे हमने ऊपर क्या कंपाउंड रख दिया, हमने अनसेचुरेटेड कंपाउंड रख दिए। फिर इसमें धीरे-धीरे हाइड्रोजन बाहर निकलती रहती है, थोड़ा आप टेम्परेचर देंगे तो यहाँ पे हाइड्रोजन फिर क्या है, ऐड होना शुरू हो जाएगी। मतलब जो फॉर्मूला आपके पास था ये C H two double bond C H two, अब ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, C H three single bond C H three में, ठीक है। यहाँ से इंपोर्टेंट क्या बात है, एक तो आपने एडिशन रिएक्शन देखी, ये निकल या प्लेटिनम मेटल की प्रेजेंस में होती है। हाइड्रोजनेशन आप इसको रिएक्शन बोलते हैं, या हाइड्रोजनेशन ऑफ वेजिटेबल ऑयल। जो अनसेचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं बच्चे वो तो ऑयल होते हैं, मतलब जितने भी हम ऑयल यूज कर रहे हैं वो अनसेचुरेटेड कंपाउंड्स हैं, पर जो घी आप यूज करते हो, जो फैट आप यूज कर रहे हो, वो क्या होता है, वो आपके पास सैचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं। वो क्या होते हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं। सैचुरेटेड कंपाउंड्स ज्यादा हार्मफुल होते हैं हमारी बॉडी के लिए, पर जो ऑयल होता है वो ज्यादा हार्मफुल नहीं होता है, ठीक है। फिर बात हम करते हैं कि जो सब्सटीट्यूशन रिएक्शन है कि, अ, रिएक्शन में कैसे आपको सब्सटीट्यूट करना है किसी चीज को, अ, एक आपके पास कोई भी एलिमेंट है उसको सब्सटीट्यूट करके कोई दूसरा एलिमेंट लाना है। जैसे आपके पास मीथेन है, प्लस में हम कर दें क्लोरीन, और ये प्रेजेंस होती है किसकी प्रेजेंस में, सनलाइट की प्रेजेंस में। तो यहाँ पे क्या होता है, एक हाइड्रोजन हट के यहाँ पे क्लोरीन आ जाएगा, तो ये C H three C L यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा। अगर फर्दर रिएक्शन करोगे तो ये C H two C L two बन जाएगा, क्योंकि एक हाइड्रोजन और रिप्लेस हो जाएगा, क्लोरीन आ जाएगी। तो इसको बोलते हो आप सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, मतलब एक एलिमेंट ने दूसरे एलिमेंट को सब्सटीट्यूट कर दिया है, ठीक है। फिर आपके पास इंपॉर्टेंट दो एलिमेंट आप कह सकते हैं, कंपाउंड्स आप बोलेंगे, कंपाउंड्स इथेन और इथेनोइक एसिड, ये दो कंपाउंड्स आपको पढ़ने हैं बड़े ध्यान से, ठीक है। अब इसमें क्या है, ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं कि जो इथेनॉल है अपने पास, जो अल्कोहल है जो मोस्टली पीने के लिए लोग मतलब यूज करते हैं, ये वही है इथेनॉल, और इसको वुड अल्कोहल भी बोला जाता है। इसको वुड नहीं, इसको सीड बोला जाता है, सीड अल्कोहल। और मिथेनॉल को मतलब C H three O H को इसको वुड अल्कोहल बोला जाता है। ये लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, और इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, कुछ लोग मतलब इसको क्या है ड्रिंक के रूप में यूज कर देते हैं। और वैसे ये जो आयोडीन होता है उसके साथ भी अल्कोहल को मतलब मिक्स किया जाता है, तो कहीं चोट लग जाए तो उसमें इसका यूज किया जाता है, मतलब आयोडीन प्लस में अल्कोहल, इसको टिंचर ऑफ आयोडीन बोलते हैं। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। कफ सिरप में इसका यूज किया जाता है, बहुत सारे टॉनिक्स जो होते हैं उसमें इसका यूज किया जाता है। इथेनॉल और में इसकी मतलब इथेनॉल की पानी में सॉल्युबिलिटी बहुत अच्छी खासी है, तो ये भी आपको याद रखना है। फिर अगर आप बहुत ज़्यादा प्योर, जो आपके पास अल्कोहल होती है बहुत ज़्यादा प्योर, तो उसको आप क्या बोलते हो, एब्सोल्यूट अल्कोहल बोला जाता है, जो कि सेहत के लिए बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको रिएक्शन देखनी है कि आपके पास ये अल्कोहल है, मतलब इथेनॉल है, C H three C H two O H. जैसे ही आप इसकी रिएक्शन सोडियम के साथ करते हैं या कोई भी मेटल के साथ करना है, पर हम ज़्यादा जो रिएक्टिव मेटल है उसको ले रहे हैं कि हमने सोडियम के साथ इसकी रिएक्शन की, तो ये जो हाइड्रोजन है ये यहाँ से डिस्प्लेस हो जाएगा। तो सी एच, यहाँ पे सी, ये सी एच टू करना, <clears throat> C H three C H two, और यहाँ पे ऑक्सीजन तो यही है, सिर्फ हमने हाइड्रोजन गैस बाहर रिलीज की है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तब भी आप इथेनॉल की रिएक्शन, प्योर इथेनॉल की रिएक्शन सोडियम के साथ करते हैं तो हाइड्रोजन गैस बाहर रिलीज हो जाती है और यहाँ पे सोडियम आ जाएगा, सोडियम इथोक्साइड ये फॉर्मूला बन गया है। क्या है, सोडियम इथोक्साइड। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, यहाँ हाइड्रोजन क्या है, यहाँ पे रिलीज यहाँ पे हुआ है। फिर अगर आप देखते हो कि अगर आप क्या करते हो, इथेनॉल की रिएक्शन कर देते हो एच टू एस ओ फोर के साथ, वो भी कंसंट्रेटेड। यहाँ पे एक पॉइंट क्या ध्यान रखना है कि जो आपके पास सल्फ्यूरिक एसिड होता है कंसंट्रेटेड फॉर्म में, वो बहुत अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, मतलब पानी को बाहर निकाल सकता है। डिहाइड्रेट करना मतलब पानी को वहाँ से रिलीज करा देगा, हटा देगा वहाँ से। तो आपने जैसे ही क्या किया, सी एच थ्री, ये C H two O H है, इसकी रिएक्शन जैसे कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ की तो यहाँ से पानी बाहर निकल गया। अब देखो एक बार पानी बाहर निकाल के दिखाते हैं कि कैसे हुआ होगा कि ये है अपने पास सी एच टू लिख लूं, एक हाइड्रोजन ऊपर लिख लिया, ये सिंपल सिंगल बॉन्ड है और यहाँ पे ये ओ एच है, तो हमने ये ओ एच और ये H, H plus O H क्या है, एच टू ओ बन गया। तो जैसे ही ये दोनों चीजें यहाँ से गायब हुई, तो क्योंकि एक बॉन्ड यहाँ से खत्म हुआ है ना, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा सी एच टू, ये ऐसे ही ये पानी बाहर चला गया कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर की फॉर्म में। तो जो अल्कोहल था वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एल्कीन में कन्वर्ट हो जाता है। तो अल्कोहल को अगर एल्कीन में कन्वर्ट करना है तो नॉर्मल सी बात है, आपको कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करा दीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बात की गई, अल्कोहल के अब्यूजेस के बारे में बात की गई है कि जो लोग हैं काफ़ी ज़्यादा शराब पीते हैं, जिसमें मस्कुलर कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है, किसी की डेथ मतलब हो जाती है। मोस्टली मिथेनॉल अगर कोई पी लेता है तो उसमें लीवर जो है वो खराब हो जाएगा, जो आई साइड है वो बिल्कुल खत्म हो जाती है। और जो मेन प्रॉब्लम होती है कि जो मिथेनॉल होता है वो कोएगुलेट कर देता है प्रोटोप्लाज्मा को, मतलब सेल में जो लिविंग कंटेंट है, साइटोप्लाज्मा न्यूक्लियोप्लाज्मा है, उसको क्या कर देता है, कोएगुलेट कर देता है। जैसे अंडे को तब उबालना मतलब जो भी है वो पकाना शुरू कर देते हैं, तो जैसे वो कोएगुलेट हो जाता है ना, इकट्ठा हो जाता है, वैसे ही हमारा प्लाज्मा भी कोएगुलेट हो जाता है तब कोई मिथेनॉल को उसकी कंजप्शन करता है। या फिर जो ऑप्टिक नर्व है वो हमारी खराब हो जाएगी, ब्लाइंडनेस कोज होगी। और यहाँ पे जो इथेनॉल है उसको एज ए इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट के रूप में यूज किया जाता है। तो मतलब देखो इसका यूज तो है, तो इसको प्रोटेक्ट कैसे किया जाता है, उसमें मिथेनॉल का ऐड किया जाता है, क्योंकि मिथेनॉल ज्यादा खराब है, खराब इन द सेंस कि घातक ज्यादा है, खराब करेगी, मार देगी, तो इसी वजह से इथेनॉल में मिथेनॉल को ऐड कर दिया जाता है, जिसको आप डीनेचर्ड अल्कोहल के नाम से जानते हैं। डीनेचर्ड अल्कोहल में या तो मिथेनॉल मिला दिया जाएगा या तो फिर वहां पे कॉपर सल्फेट मिलाया जाए, मिला दिया जाता है। क्योंकि मान लीजिए इथेनॉल है आपके पास और आपको इंडस्ट्री में यूं तो सारी इथेनॉल कोई पी जाएगा, तो क्या करते हैं उसको डीनेचर्ड अल्कोहल में कन्वर्ट कर देते हैं। क्या करके, या तो इसमें कॉपर सल्फेट मिला दीजिए, ब्लू कलर हो जाएगा, जिसकी वजह से लोगों को पता लग जाएगा भाई ये तो डीनेचर्ड अल्कोहल है, ये पी, अगर उन्होंने इसको पिया तो वो वैसे खत्म हो जाएंगे। तो ये डीनेचर्ड अल्कोहल, एब्सोल्यूट अल्कोहल, ये दोनों वर्डिंग आपको पता होने चाहिए। फिर है alcohol as a fuel. Alcohol जो है, कहीं आपने देखा होगा पेट्रोल के साथ जो है अल्कोहल को क्या कर लेते हैं, उसमें ऐड कर देते हैं, तो अल्कोहल एक फ्यूल के रूप में भी इसको यूज किया जाता है, ठीक है। इसमें और अच्छी बात ये हो जाती है कि भाई यहाँ पे कोई NO2, SO2 जैसे अपने कोल और पेट्रोलियम में निकलते हैं, ऐसे अल्कोहल में रिलीज नहीं होते हैं, ठीक है। तो यही चीज है कि additive in the petrol since it is a cleaner fuel. क्या बोला जाता है, cleaner fuel which gives rise to only carbon dioxide and water. क्योंकि अगर आप कोल और उसमें बात करते हैं पेट्रोलियम में, तो वहां तो ये दो गैस भी निकली थी, तो इसी वजह से जो अपना अल्कोहल है उसको क्लीनर फ्यूल भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें NO2 SO2 release नहीं होती है, ठीक है। फिर बात है यहाँ पे जो अपने पास प्रॉपर्टीज है इथेनोइक एसिड की, वो आपको, क्योंकि ये अभी जो हमने पढ़ा वो पढ़ा इथेनॉल, फिर हम अभी बात कर रहे हैं इथेनोइक एसिड की। इथेनोइक एसिड मतलब C H three C O H, मैंने अभी कॉमन नाम इसका बताया था कि इसको आप क्या बोलते हैं, इसको आप बोलते हैं एसिटिक एसिड। क्या बोलते हैं, एसिटिक एसिड, जो कि विनेगर में होता है। एसिटिक एसिड अगर डाइल्यूट फॉर्म में होता है तो उसको विनेगर बोला जाता है। और अगर आप इसमें बात करें कि यही ये जो मैंने लिखा हुआ है ना सारा वही है, मतलब जो अंडरलाइन कर रखा है, ये आप देखते रहना। अगर आप इथेनोइक की बात करते हैं तो उसका देखो मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे दे रखा है 290 केल्विन ही है, बहुत ज्यादा नहीं है, 290 केल्विन यहाँ पे है। अब ये क्या होता है कि बहुत जल्दी क्या हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा, और जैसे बर्फ दिखती है ना, जैसे ग्लेशियर दिखाई देते हैं, वैसा ही व्हाइट कलर का दिखाई देता है फ्रीज होने के बाद। तो इसी वजह से इसको ग्लेशियल एसिड भी बोला जाता है या ग्लेशियल एसिटिक एसिड आप इसको बोलते हो। तो आपसे ये पूछा जाए कि भाई ग्लेशियल एसिड क्या है, तो एसिटिक एसिड को ही ग्लेशियल एसिटिक एसिड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इसका नेचर एसिडिक होता है, ये जो अपने पास एसिटिक एसिड है इसका नेचर तो एसिडिक होता है, पर ये काफी वीक एसिड होता है, ठीक है, क्योंकि कार्बोक्सिलिक ग्रुप एसिडिक तो है पर वो वीक एसिड होता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। फिर यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो है एस्टेरिफिकेशन, और जो आप नेक्स्ट पढ़ेंगे सेपोनिफिकेशन, वो रिएक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। अभी क्या है कि एस्टेरिफिकेशन एस्टर जैसे, एस्टर जो होता है बच्चे, उसकी स्मेल बहुत ज्यादा अच्छी होती है, जैसे फ्लावर में आती है ना वैसे इससे परफ्यूम बनते हैं, फ्रूटी स्मेल होती है, बहुत अच्छी स्मेल होती है, तो वो एस्टर होता है। तो वही हम रिएक्शन कर रहे हैं एस्टेरिफिकेशन। तो क्या करना है, आपने अल्कोहल लेना है, जैसे हमने ले लिया, हमने अभी इथेनॉल ही पढ़ा था, C H three C H two O H आपने लिया, प्लस में आपने इथेनोइक एसिड लिया, जो अभी हम जिसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, आप यहाँ से पानी बाहर निकाल दो। एक बार मैं एडजस्ट करके लिखती हूँ, फिर आप समझना कि पानी कैसे आपने बाहर निकाला। और यहाँ पे ये सी ओ ओ एच और ये अपना सी एच थ्री। अब यहाँ पे हमने क्या किया, ये H और ये O H, H two O बाहर निकाल दिया ना, तो ये देखो क्या बन गया, C H three C H two C O C H three, ये यहाँ पे बन गया। ये देखो ओ भी तो है यहाँ, ये रहा एक ही, क्योंकि डबल ओ था ना, तो यहाँ भी आएगा एक। तो ये क्या बन गया अपने पास, एस्टर ये बन गया, यही एस्टर ग्रुप होता है। तब आप ऐसे लिखते हैं ना, ये जो ग्रुप होता है ये सी ए, सी ओ ओ ये वाला जो है, और यहाँ पे कोई आर ग्रुप हो, मतलब सी एच थ्री हो सकता है, C H two C H three हो सकता है, कोई भी ग्रुप। तो ये जो पार्ट होता है ये एस्टर होता है। तो तब भी आप अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक को मिलाते हैं तो वहां पे कौन सी रिएक्शन होती है, एस्टेरिफिकेशन, और साथ में पानी बाहर निकल जाता है। अभी पानी तो बाहर निकाला था, तो इसको आप एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन बोलते हो। और एस्टर जो है वो स्वीट स्मेलिंग, बहुत अच्छी सी स्मेल वहां पे होती है, जैसे मैंने अभी बताया आपको कि भाई इसका यूज किया जाता है, जो परफ्यूम्स हैं उनको बनाने के लिए इसका यूज किया जाता है। फिर जो अपनी नेक्स्ट रिएक्शन है जिसको आप सेपोनिफिकेशन रिएक्शन बोलते हैं, कि एस्टर जो आपके पास, जो अभी आपने बनाया है ना, एस्टर जो आपने बनाया है ये C H three C O O C H three, इसकी रिएक्शन आप क्या कर दीजिए, आप इसकी रिएक्शन कर दीजिए एन ए ओ एच के साथ। किसके साथ कर दीजिए, एन ए ओ एच के साथ कर दीजिए।
बेस है, NaOH को कास्टिक सोडा बोलते हैं। इसके साथ जैसे ही आप रिएक्शन करेंगे आपको वापस से अल्कोहल मिल जाएगा C two H five O H, और प्लस में यहाँ पे आपके पास क्या मिल जाएगा, ये सोडियम एसीटेट आप इसको बोलते हो, C H three C O O N A. पहले इसका नाम बोलोगे सोडियम और ये है एसीटेट, सोडियम एसीटेट। ये रिएक्शन जो आपके पास है इसको आप क्या बोलते हो, सेपोनिफिकेशन रिएक्शन बोलते हो। जो साबुन है वो ऐसे ही बनाया जाता है, ठीक है। जो साबुन है एस्टर को, तब आप कास्टिक एस्टर आपने बनाया, कास्टिक सोडा उसमें डाल दिया, तो जो आप फॉर्मेशन करते हो फिर क्योंकि NaCl मतलब इसमें ऐड किया जाता है सोल्ट, ताकि वो सेट हो जाए। सेट इन द सेंस कि अब मेल्ट थोड़े आपको रखना है, उसको एक, एक सॉलिड फॉर्म भी तो देनी है, तो साथ में NaCl की एडिशन भी की जाती है। तो ये जो होता है इसकी बहुत लंबी चेन, यहाँ पे सिर्फ दो ही कार्बन नहीं होंगे साबुन में, अलग अलग होंगे। तो यही तो बोला है सोडियम और potassium salts of long chain carboxylic acid क्या कहलाते हैं, सोप कहलाते हैं। और ये जो रिएक्शन अभी हमने की इसको सेपोनिफिकेशन रिएक्शन आप बोलते हो। मतलब जो एस्टर बना उसमें NaOH डाल दीजिए, अल्कोहल फिर से बन जाएगा, और सोडियम एसीटेट या पोटेशियम एसीटेट जो बनेगा वो साबुन ऐसे बनेगा, ठीक है। फिर रिएक्शन की गई है किसके साथ, आपके पास कार्बोक्सिलिक है C H three C O O H plus में यहाँ पे की गई है NaOH के साथ रिएक्शन। तो नॉर्मल बात है ये OH और इसका H, H2O बाहर निकल जाएगा और ये क्या बन जाएगा C H three C O N A, ठीक है। ये क्या नाम है, सोडियम एसीटेट, ठीक है, सोडियम एसीटेट यहाँ पे बन गया। अब यहाँ पे दो रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान दीजिएगा। ये इथेनोइक एसिड जो है उसके टेस्ट के लिए भी यूज की जाती है कि आपने इथेनोइक एसिड लिया, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ आपने रिएक्शन की, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट। तो यहाँ पे होता क्या है वो देखो, ये CO2 गैस यहाँ से रिलीज हो जाती है, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड की सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करोगे CO2 बाहर निकल जाएगी और साथ में पानी भी बाहर यहाँ से निकल जाता है, पानी और CO2 बाहर निकल जाते हैं और जो बच जाएगा वो क्या बच जाएगा, सोडियम एसीटेट जो अभी हम बनाते आ रहे थे। बस खास बात यहाँ पे क्या होगी कि यहाँ पे CO2 गैस निकलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप कार्बोनेट जो होता है अगर उसमें एसिड डाल रहे हो तो CO2 गैस रिलीज होती है जो कि यहाँ पे रिलीज हो गई, और पानी रिलीज हुआ और ये सोल्ट यहाँ पे रिलीज हो गया, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगर आपको एक कंफर्म कराना है कि भाई यहाँ से CO2 गैस बाहर निकली, तो आपको सिंपल सी बात क्या करनी है कि जो आपके पास स्लेक्ड लाइम होता है उसके साथ इसकी रिएक्शन करा दीजिए, कैल्शियम कार्बोनेट बन जाएगा जो बिल्कुल व्हाइट पीपीटी होते हैं, तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि यहाँ से CO2 जो गैस है वो यहाँ से बाहर रिलीज हुई है। फिर सोप और डिटर्जेंट की हम बात कर रहे हैं कि सोप और डिटर्जेंट क्या होते हैं। अब यहाँ पे आप देखो मोस्टली जो आप बात करते हो वो बात करते हो सोप और डिटर्जेंट में क्लीनिंग की। क्लीनिंग मतलब जो क्लींजिंग जो उसका फॉर्मेशन होती है, कैसे वो प्रोसेस करता है, ठीक है, वही बात हम कर रहे हैं अभी। सबसे पहले तो ये पूछ लिया जाता है, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं मिसल फॉर्मेशन से। अब ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है ना, ये इसी को बोलते हो आप मिसल फॉर्मेशन। ये होती कैसे है? अब देखो यहाँ पे दो पार्ट हैं। मान लीजिए ये बोला जाता है भाई यहाँ पे कोई ऑयल और ग्रीस लगा हुआ है किसी कपड़े पे, तो सोप में और डिटर्जेंट में क्या चीज होती है, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है। जैसे मैंने अभी आपको एक बात समझाई थी, अगर ऐसे ये चीज है ना तो ये कार्बन है और ये अपना क्या है, हेड है और ये टेल है। टेल पे सब में कार्बन है और यहाँ पे आप ये मानिए कि ये सोडियम है या पोटेशियम होगा, ठीक है, और ये अपनी कार्बन चेन है। ये क्या है, सारी कार्बन चेन है। और इसमें जो आपको सॉल्ट मिलेंगे कार्बोक्सिलिक के मिल जाएँगे, सल्फेट के मिल जाएँगे, अलग-अलग आपको मिलेंगे। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये, ये अपना पॉजिटिव है और ये नेगेटिव चेन रहेगी। <clears throat> अब ये बताइए कि कार्बन जो होता है, अब ये, अ, मतलब जो कंपाउंड होगा ये वाटर रिपेलेंट होगा। जो कार्बन ये वाला जो पूरा पार्ट होगा ये क्या होगा, वाटर रिपेलेंट होगा, पर ये आयनिक है तो ये पानी को अट्रैक्ट करने वाला है, ठीक है, ये पानी को अट्रैक्ट करेगा, ये पानी को रिपेल करेगा। तो ग्रीस के साइड में तो क्या चली जाएँगे, ये कार्बन चेन, और बाहर की साइड क्या चले जाएगा, ये जहाँ पे सोडियम लगा हुआ है, मतलब हेड तो बाहर की साइड है क्योंकि ये हाइड्रोफिलिक है, मतलब पानी से लविंग है, और ये हाइड्रोफोबिक है, ठीक है, टेल हाइड्रोफोबिक है, ये हाइड्रोफिलिक होता है। तो इसी वजह से चेन ऐसे बन गई कि यहाँ ग्रीस पार्ट है तो ग्रीस की साइड तो सारी आ गई, ये टेल और ये हेड बाहर की तरफ आ गया, ठीक है, क्योंकि इसको पानी, जैसे ही हम पानी इस कपड़े पे फेंकेंगे तो ये जो, अ, ऊपर हेड आपको दिखाई दे रहा है ये सारे पानी को, अ, बाहर लेते हुए, और ये जो चेन है, ये पूरी जो चेन है ये इस ग्रीस को पकड़ लेगी और सोडियम की उससे पानी की हेल्प से जो ग्रीस और जो सब कुछ था वो बाहर की तरफ जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है, नहीं तो वो ग्रीस वहाँ की वहाँ रह जाएगा। बात समझ में आ गई? तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि हाइड्रोफोबिक कौन सा पार्ट है, हाइड्रोफिलिक कौन सा पार्ट है। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे जो सोप होता है वो क्या होता है, सोडियम और potassium salts of long chain carboxylic acid, ये सोप होते हैं, ठीक है, ये सोप होंगे। फिर आपको यहाँ वर्ड, अ, याद रखना, इमल्शन क्या होता है। इमल्शन देखो नॉर्मल बात है, तब आप क्या करते हो कि वाटर और साथ में कोई और लिक्विड होता है, जैसे वाटर और ऑयल है, तो दो लिक्विड का मिक्सचर जो होता है वाटर और ऑयल, जैसे मैंने बोला, ये इमल्शन कहलाएँगे आपस में, ठीक है। तो इमल्शन आपको पता होना चाहिए, मिसल फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। और फिर जो अपने पास है यहाँ पे एक चीज ये है कि जो अपने पास जो पानी होता है, पानी भी अलग-अलग तरीके से होता है, क्योंकि पानी के में क्या होती है, हार्डनेस होती है, ठीक है। हार्डनेस क्योंकि कई वाटर अपने पास है, जो अपना नॉर्मल वाटर होता है, एक होता है हार्ड वाटर, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे एक नॉर्मल बात लिखी गई है, ये हार्ड वाटर ये रहा। तो कैल्शियम और किसके मैग्नीशियम सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से हार्डनेस होती है, कैल्शियम और मैग्नीशियम की वजह से। और कैल्शियम और मैग्नीशियम का भी क्या प्रेजेंट होगा, या तो हाइड्रोजन कार्बोनेट्स प्रेजेंट होंगे, या तो सल्फेट्स प्रेजेंट होंगे, या क्लोराइड, जिसकी वजह से हार्डनेस होगी। मतलब कैल्शियम क्लोराइड हो सकता है आपके पास, और मैग्नीशियम का क्लोराइड होगा, जिसकी वजह से हार्डनेस है, ठीक है। तो जो हार्ड वाटर होता है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम सोल्ट्स की वजह से हो सकता है, वो हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, सल्फेट होगा या क्लोराइड होगा। आपसे क्या क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा कि भाई क्या वहाँ पे कार्बोनेट होगा? नहीं, वहाँ पे हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, मतलब एच सी ओ थ्री होगा, सल्फेट होगा और क्लोराइड होगा। वो ऐसे लिख देंगे कि भाई क्या हार्डनेस कैल्शियम ब्रोमाइड की वजह से होगी? नहीं भैया, क्लोराइड की वजह से होगी, या तो सल्फेट की वजह से या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट की वजह से, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। फिर आपके पास दूसरी क्लास जो आ जाती है वो डिटर्जेंट आ जाती है, क्योंकि डिटर्जेंट आप जानते हैं ये किसके सोल्ट्स होते हैं, ये जो अपने पास सल्फोनिक एसिड जो होता है, जो सल्फेट है, ये वाला जो है, इसके सोल्ट्स आपको मिलेंगे, ठीक है, या फिर अमोनियम सोल्ट्स आपको मिलेंगे, या किसके साथ, क्लोराइड और ब्रोमाइड आयंस के साथ। जो अपना क्या है, जो अमोनियम जो सॉल्ट है किसके साथ, क्लोराइड और ब्रोमाइड के साथ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और डिटर्जेंट क्या है, sodium salt of sulphonic acid या फिर अमोनियम सॉल्ट्स विद क्लोराइड और ब्रोमाइड, ठीक है। जो एक्टिविटी होती है हार्ड वाटर में वो अपने पास किसकी ज्यादा होती है, डिटर्जेंट की, डिटर्जेंट की ज्यादा होगी, क्योंकि ये ज्यादा एक्टिव होता है कंपैरिजन टू सोप के, ठीक है। वो नॉर्मल होता है, पर जो अपना डिटर्जेंट होता है, ये भी आप जानते होंगे कि जो सोप है वो बायोडिग्रेडेबल होता है और डिटर्जेंट नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। जो ये सल्फेट होते हैं और जो अमोनियम क्लोराइड और ब्रोमाइड होते हैं, ये आराम से मतलब टूटते नहीं है, ब्रेकडाउन नहीं होते हैं, ठीक है। तभी कहते हैं अगर भाई आप कपड़े जो हम धोते हैं डिटर्जेंट से और वो सीधा तब ऐसे एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के रिसोर्स में जाता है तो उनको प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वो डिग्रेड नहीं होता है डिटर्जेंट, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है जिसको आप क्या बोल देते हो, स्कम भी बोल देते हो। क्या बोलते हो, स्कम। आपने देखा होगा, मान लीजिए आपके पास हैंडपंप का पानी है और आपने इसमें सोप मिलाया या डिटर्जेंट मिलाया, तो जैसे आपने देखा होगा ना, अगर आपके पास एक पेपर है, पेपर आप पानी में मिला दे तो वहाँ पे ऐसे अजीब सा मतलब, पेपर गीला होके कैसे हो जाता है, तो वैसे ही अगर आप हार्ड वाटर में डिटर्जेंट को या साबुन को मिलाते हैं तो वहाँ पे स्कम बनना शुरू हो जाते हैं, लेदर नहीं बनता, वहाँ पे स्कम बनना शुरू हो जाता है। तो जो डिटर्जेंट है वो तो इफेक्टिव नॉर्मल वाटर में भी है, हार्ड वाटर में भी है, पर एफिशिएंसी कम हो जाएगी। और जैसे शैम्पू आपने देखा होगा, हैंडपंप वाले पानी से धोइए कि आपको प्रॉब्लम होगी, बहुत ज़्यादा शैम्पू लगेगा और फिर आपके बाल भी ऐसे सफ़ेद वाइट से मतलब ऐसा होना शुरू हो जाएगा, प्रेसिपिटेट से बनना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको कुछ जो वर्डिंग है वो आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे अपना जो CARBON AND ITS COMPOUND है वो चैप्टर बच्चों खत्म हो जाता है। और आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन हो तो वो आप मुझे बता देना। और नेक्स्ट एक चैप्टर बच गया हमारा टेंथ के लिए, जो पीरियोडिक टेबल एंड इस क्लासिफिकेशन है, और जो क्वेश्चन होंगे वो टेंथ के हम एक साथ पूरे हम कर लेंगे, क्योंकि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं DSSSB में, डायरेक्ट क्वेश्चन विद।